हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप सब? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। तो आपके DCM का जो अभी टेस्ट हुआ है गैसियस स्टेट थर्मोडायनेमिक्स और थर्मोकेमिस्ट्री, उसका सॉल्यूशन हम देखने जा रहे हैं। इसमें मेन और एडवांस में फिजिकल वाले पार्ट का हम सॉल्यूशन देखने वाले हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन नंबर वन से। ये आपको बोल रहा है भैया, at STP the order of root mean square velocity of molecule of H2, N2 and O2 and HBr is. हमारे पास चार गैसें हैं और इन चारों गैसों के वर्ग माध्य मूल वेग के मानों को सही क्रम में हमें व्यवस्थित करना है। तो हमें पता है कि जो वी आर एम एस होता है ये होता है under the root three R T by M, ठीक है। कहने का मतलब वी आर एम एस जो है वो मोलर मास के स्क्वायर रूट के क्या हो गया, इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो गया। जिसका मोलर मास ज्यादा होगा उसका V R M S, V R M S क्या होगा, कम होगा, ठीक है। तो अब जो है वो सबसे ज्यादा वी आर एम एस इनमें से किसका हो जाएगा, फिर हाइड्रोजन का हो जाएगा, क्योंकि इसका मोलर मास सबसे क्या है, कम है। फिर इसके बाद में कौन होगा, इसके बाद में हमारे पास आ जाएगा कौन, नाइट्रोजन N2, फिर आ जाएगा O2 और लास्ट में कौन आएगा, HBr का सबसे कम हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो क्या रहेगा, ठीक रहेगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपने ठीक क्वेश्चन किया होगा, बहुत ही आसान सा काम है, एनसीईआरटी में ही है दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट अपने पास है भैया, which of the following graph for an ideal gas the correct arrow indication is incorrectly marked, ठीक है। तो आपको जो है वो ये दिया है कि the arrow indication is incorrectly marked. Adarsh gas के लिए किस वक्र में तीर का निशान गलत अंकित किया गया है, यानी तीर का निशान सही नहीं है। जैसे ये आपको दिया है तो ये है टेम्परेचर इन केल्विन पी और टी का जो है वो अपने पास ग्राफ है, और ये बोल रहा है कि नीचे से ऊपर जाएंगे तो वॉल्यूम इंक्रीज होगा। चेक करते हैं, तो हमें ये पता है कि पी और टी का जो ग्राफ होता है, है ना, अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है तो ये ग्राफ कैसा आता है, ऐसे स्ट्रेट लाइन आता है, ठीक। अब स्ट्रेट लाइन अगर है तो अलग अलग ग्राफ दिए तो मैं काम करता हूं दोनों में से किसी एक को कांस्टेंट कर देता हूं, जैसे इसी में हम चेक कर लेते हैं, ठीक है। अब इस लाइन पर जो है वो प्रेशर कांस्टेंट है, अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो PV equal to N R T में हमने प्रेशर को कांस्टेंट कर दिया, यानी वॉल्यूम प्रोपोर्शनल होगा टी। जहां टी ज्यादा होगा वहां पर हम बोलेंगे कि वॉल्यूम क्या होगा, ज्यादा होगा, ऐसा ही है। तो भैया यहां पर देखिएगा जरा, सबसे पहले इस पॉइंट पर टी सबसे ज्यादा है, फिर जो इस पॉइंट पर टी सबसे कम है, यानी यहां पर तो वॉल्यूम, ये वाला वॉल्यूम सबसे कम होगा और ये वाला वॉल्यूम सबसे ज्यादा होगा। तो यानी कि नीचे से ऊपर जाऊंगा तो वॉल्यूम क्या होगा, डिक्रीज होगा। इसका मतलब ये वाला ग्राफ जो है वो ठीक है, पहले वाला ग्राफ जो है वो एकदम सही है, ठीक। दूसरे वाला ग्राफ देखते हैं, अब वी और टेम्परेचर का है डिग्री सेंटीग्रेड का, ठीक है। तो टेम्परेचर इन डिग्री सेंटीग्रेड में अगर हम ग्राफ देखें तो भैया हमारे पास पहली बात तो रिलेशन ये आता है V is equal to V naught one plus T upon two seventy three, ये रिलेशन आता है। तो पहली बात तो जो ग्राफ है ना वो जैसा दे रखा है ऐसा ग्राफ नहीं आएगा, ठीक है। तो आप जब ग्राफ बनाओगे v is equal to equation बनेगी हमारे पास v naught plus V naught T upon two seventy three, तो y is equal to ये इक्वेशन आएगी mx प्लस सी की। तो अगर v और टेम्परेचर इन डिग्री सेंटीग्रेड में ग्राफ बनाओगे तो ये ग्राफ जो है वो कुछ ऐसा आएगा, ठीक। दूसरा वाला अगला जो है वो अपने को ये दे रखा है, देखो जरा, अब ये P और V का ग्राफ है। हमें पता है कि जब टेम्परेचर कांस्टेंट होता है तो P और V का ग्राफ आता है कैसा, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला ग्राफ आता है। और ये मैं कह देता हूं कि T1 पर है, ये मैं कह देता हूं T2 पर है, ये मैं कह देता हूं T3 पर है। अगर मैं इन दोनों में से किसी एक को कांस्टेंट कर दूं, मान लो मैंने V को कांस्टेंट कर दिया, तो PV equal to nRT को आप ध्यान से देखो, अगर यहां पर आप जो है वॉल्यूम को कांस्टेंट करते हो तो P प्रोपोर्शनल हो जाएगा किसके, T के, यानी जहां पर प्रेशर ज्यादा होगा वहां टेम्परेचर ज्यादा होगा। तो इस पॉइंट पर प्रेशर ज्यादा है, यहां पर टेम्परेचर सबसे ज्यादा है, यानी कि मैं नीचे से ऊपर जाऊंगा तो टेम्परेचर क्या होगा, इंक्रीज होगा। इसलिए इसने ये बोल रखा है इंक्रीजिंग टेम्परेचर, इसका मतलब ये वाला भी ग्राफ कैसा है, ठीक है। फिर जो है वो अपन नेक्स्ट चेक करते हैं। अगला वाला जो है वो अपने पास ऐसा है कि भैया P और वन बाई we का ग्राफ दिया है, तो P और वन बाई we के बीच में तो हमें पता है कैसा आएगा, स्ट्रेट लाइन ही आएगा कि अगर टेम्परेचर कांस्टेंट कर दूं तो P proportional one by V, तो P और V के बीच में ग्राफ कैसा आएगा, ऐसा स्ट्रेट लाइन ही आएगा जैसा दे रखा है। फिर इसके बाद में आपको ये बोल रहा है कि P और वन बाई we, तो ऊपर से नीचे जो है प्रेशर क्या होगा, डिक्रीज होगा। तो भैया देखो जरा कि हमें यह पता है कि P और वन बाई we के ग्राफ में PV जो है वो क्या रहता है, हमेशा कांस्टेंट रहता है। तो PV अगर कांस्टेंट रहता है तो ये वाला ग्राफ भी जो है कैसा होगा, ठीक होगा, क्योंकि ऊपर से नीचे जाएंगे तो प्रेशर लगातार क्या होगा, डिक्रीज ही होगा। यहां पर आप देखोगे कि भैया इस किसी भी एक पॉइंट पर, जैसे मान लो वन बाई we को मैं कांस्टेंट कर देता हूं तो यहां पर प्रेशर सबसे कम है, फिर यहां पर, फिर यहां पर, फिर यहां पर, ठीक है। तो प्रेशर जो है वो लगातार क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो अपना कैसा है, ठीक है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन का कंसेप्ट आपके समझ में आ गया होगा। एक एक क्वेश्चन, एक एक चीज मैंने एक्सप्लेन करी है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए क्या बोल रहा है कि an ideal gas is allowed to expand both reversibly and irreversibly in an isolated system. T initial is the initial temperature and T final is the final temperature. Which of the following statement is correct? ठीक है, एक विलगित निकाय में एक आदर्श गैस को उत्क्रमणीय और अनुत्क्रमणीय दोनों तरफ से प्रसारित होने दिया जाता है। यदि प्रारंभिक ताप टी इनिशियल अंतिम ताप टी फाइनल है, ठीक है। देखो गैस को आपने पहले रिवर्सिबली प्रसारित करवाया, फिर जो इसके बाद में रिवर्सिबली प्रसारित करवाया, ठीक है। तो दोनों ही केस में आपको यह बोल रहा है कि मान लो टी इनिशियल टी फाइनल प्रारंभिक और अंतिम ताप, तो स्टेटमेंट कौन सा सही है, T final is greater than for for reversible process but T final is equal to T initial for irreversible process. देखो टी फाइनल टी इनिशियल के बराबर नहीं होता है, दोनों में ही नहीं होता है, ना तो रिवर्सिबल में होता है ना इरिवर्सिबल में होता है।
फिर इसके बाद में बोल रहा T final reversible equal to T final irreversible, ये भी ठीक नहीं है कि भैया दोनों में ही T final reversible T final irreversible मतलब दोनों के ही बराबर नहीं होगी। T final equal to T initial for both reversible and irreversible process, ये भी ठीक नहीं है। फिर अगला आपको बोल रहा है टी इरिवर्सिबल फाइनल और टी रिवर्सिबल का फाइनल, तो इरिवर्सिबल का फाइनल ज्यादा होगा। आप जो है वो तुरंत एक तो रिवर्सिबल ही ऊपर देके जाओ, है ना, रिवर्सिबल का मतलब स्लो प्रोसेस, ठीक, और इरिवर्सिबल का मतलब क्या है, तेजी से आप ऊपर लेके जाओ। तो इस केस में जो है ना स्लो प्रोसेस में टेम्परेचर कम होगा और फास्ट प्रोसेस में टेम्परेचर क्या रहेगा, ज्यादा रहेगा, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि अपने पास जो ऑप्शन नंबर फोर्थ क्या रहेगा, सही रहेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, ये देखिए क्या कह रहा है कि the reversible expansion of an ideal gas under adiabatic and isothermal condition shown in the figure, which of the following statement is incorrect? एक आदर्श गैस का उत्क्रमणीय रूप से समतापीय तथा रुद्धोष्म परिस्थितियों पर प्रसारित करवाया जाता है, जो चित्र अनुसार दर्शाया गया, कौन सा कथन गलत है, ठीक है। भैया देखो आइडियल गैस है, हमें यह पता है कि जब ग्राफ बनाते हैं तो एक तो आइसोथर्मल का है, एक एडियाबैटिक का है, तो जिसका स्लोप ज्यादा वो एडियाबैटिक का होता है। दोनों को जो है वो इक्वल वॉल्यूम तक हम क्या करवा रहे हैं, एक तरीके से प्रसारित करवा रहे हैं। तो आप यहां पर देखो दोनों को अगर हम इक्वल वॉल्यूम तक प्रसारित करवा रहे हैं, ठीक, तो सबसे पहला स्टेटमेंट आपको तो गलत पूछा, T one equal to T two, तो भैया देखो ये तो है T1 और ये है T2 और ये आइसोथर्मल है, तो आइसोथर्मल का मतलब टेम्परेचर कांस्टेंट, तो T1 तो T2 के बराबर होगा। पहला स्टेटमेंट तो क्या है, ठीक है। दूसरा स्टेटमेंट आपको बोल रहा है T3 greater than T1, भैया ये T1 है और ये T3 है, यानी अब एडियाबैटिक के लिए आप सोचो कि जब हम एडियाबैटिकली किसी गैस को एक्सपेंड करवाते हैं तो जब एक्सपेंड करवाते हो एडियाबैटिकली तब तो टेम्परेचर डिक्रीज होता है, जब कंप्रेस करवाते हैं एडियाबैटिकली कंप्रेस करवाते हैं तब टेम्परेचर क्या होता है, इंक्रीज होता है। तो एक्सपेंशन है तो टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज होगा, यानी T3 की वैल्यू क्या होगी, कम होगी, ज्यादा नहीं होगी। तो दूसरा एक तो गलत हो गया। तीसरा वाला W isothermal greater than W adiabatic, बिल्कुल भैया पीवी कर्व का जो एरिया होता है वही क्या होता है हमारे पास, पीवी कर्व का एरिया ही वर्क डन होता है। तो आप देखो कि ये तो है आइसोथर्मल का एरिया, ठीक, ये तो आइसोथर्मल का एरिया है, और एडियाबैटिक का एरिया जो है वो हमारे पास ये एडियाबैटिक का एरिया हो जाएगा, ठीक है। तो एक तो आइसोथर्मल का एरिया है, एक एडियाबैटिक का एरिया है, ठीक। तो इन दोनों में से ज्यादा किसका है, आइसोथर्मल का है, तो ये तो ठीक हो गया स्टेटमेंट, ये भी ठीक हो गया। Delta S isothermal is greater than delta S adiabatic, भैया एडियाबैटिक प्रोसेस जो है वो तो आइसोएंट्रोपिक प्रोसेस होता है, तो इसलिए जो वो डेल्टा एस आइसोथर्मल का ही क्या होगा, ज्यादा होगा, इसलिए जो वो अपने पास कौन सा स्टेटमेंट गलत है, सेकंड स्टेटमेंट जो है वो क्या है, गलत है। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा, आपको ये बोल रहा है कि one mole SO2 occupies a volume of 350 ml at 300 kelvin and 50 atm pressure, compressibility factor of SO2 gas will be. भैया देखो compressibility factor Z equal to हमारे पास एक तो होता है V real upon V ideal, यानी कि आइडियल केस में अगर गैस को आइडियल मान के हम उसको क्या करें, आ, माने तो उसका वॉल्यूम कितना आएगा और रियल वॉल्यूम कितना है। तो आप इसको देखो जरा कि इसका जो रियल वॉल्यूम दे रखा है ये तो दे रखा है 350, तो मैं एक काम करता हूँ आइडियल वॉल्यूम निकाल लेता हूँ। तो आइडियल वॉल्यूम के लिए हम आइडियल गैस इक्वेशन लगा देते हैं, पीवी इक्वल टू क्या लगा दूं, एनआरटी। तो वॉल्यूम मुझे निकालना, एन की वैल्यू 1, आर की वैल्यू मैं ले लेता हूँ वन बाई ट्वेल्व, टेम्परेचर जो है आपको कितना दिया है 300 केल्विन दिया है, और प्रेशर जो है वो हमारे पास कितना है भैया 50 एटीएम है। तो ये हमारे पास निकल के आ गया 25 और ये आ गया वन बाई टू लीटर, यानी बोले तो 500 एम एल, ठीक। तो आइडियल वॉल्यूम तो आ गया 500 एम एल, तो जेड की वैल्यू आ जाएगी कितनी 350 डिवाइड बाई कितना 500, तो इसको सॉल्व करो ये आ जाएगा 0.7। ये हमारे पास आ गया कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर। कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर आपको ये बताता है कि हमारी जो रियल गैस है वो आइडियल बिहेवियर से कितनी दूर है, ठीक है। तो ऑप्शन जाएगा कौन सा, option number third is correct. तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट आपने अच्छे से पढ़ा होगा। एनसीईआरटी बेस्ड पेपर है, पूरा का पूरा जो है वो एनसीईआरटी से ही है paper. At very high pressure the van der Waals equation reduce to, ठीक है। तो भैया प्रेशर जब बहुत ज्यादा होता है तो वांडरवाल इक्वेशन देखना, मैं वांडरवाल गैस इक्वेशन लिख रहा हूं for 1 mole of gas, तो ये आता है P plus A upon V square और यहां पर आएगा V minus B is equal to R T. ये एक मोल के लिए वांडरवाल गैस इक्वेशन है, एन मोल के लिए लिखते हैं तो आ जाता है P plus A N square by V square, V minus N B equal to N R T, ठीक है। अब प्रेशर की वैल्यू क्या कर दी, बहुत ज्यादा कर दी। तो प्रेशर की वैल्यू अगर आपने बहुत ज्यादा कर दी तो इस P के रेस्पेक्ट में ये वाली वैल्यू क्या हो जाएगी, नेग्लिजिबल हो जाएगी, और ये वैल्यू नेग्लिजिबल हो गई तो इक्वेशन आएगी भैया P V minus B equal to क्या, आर टी। इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं तो P V minus P B equal to क्या आया, आर टी आया, ठीक। पूरी इक्वेशन को मैं आर टी से डिवाइड कर देता हूँ, तो आर टी से डिवाइड करूंगा तो ये आर टी और ये आर टी और ये आर टी, ठीक है। तो ये देखो P V by R T ये क्या हो गया अपने पास, जेड हो गया, ठीक है। या फिर जो है वो आपको तो खाली इक्वेशन ही पूछी, आपको तो डेविएशन जेड के बारे में बात ही नहीं कर रहा है, तो हम बिना आरटी से डिवाइड करके भी इसको ऐसा भी लिख सकते हैं। देखो आरटी से डिवाइड करने की जरूरत नहीं है, हमारे पास इक्वेशन आई PV minus PB equal to R T, तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ पीवी इज इक्वल टू ये आ जाएगा भैया पीबी या आरटी प्लस पीबी, ये लो PV equal to PB plus RT. ऐसी कोई इक्वेशन है तो भैया ऐसी अपने पास एक ही इक्वेशन है, PV equal to PB plus RT, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन जो है वो आपने सही किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 देखिएगा कि compressibility factor Z equal to PV by NRT is plotted against pressure, ठीक है। ये प्रेशर Z और P ये है, तो Z की वैल्यू जब 1 होती है तो ये तो आइडियल गैस होती है, और बाकी जितनी भी गैस है हाइड्रोजन और हीलियम हमेशा पॉजिटिव डेविएशन शो करती है। हाइड्रोजन और हीलियम को छोड़कर बाकी जितनी भी गैसें हैं ये कम प्रेशर पर तो नेगेटिव डेविएशन, हाई प्रेशर पर पॉजिटिव डेविएशन शो करती है। What is the correct order of liquefiability of the gases shown in the above graph, ठीक है। तो दर्शाए गए उपयुक्त ग्राफ के अनुसार गैसों के द्रवीकृत होने की प्रवृत्ति का क्रम, सही क्रम क्या होगा।
तो भैया अब इस केस में जो है वो गैसों के लिक्विफिकेशन का सही ऑर्डर पूछा आपसे। तो लिक्विफिकेशन का ऑर्डर चेक करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ये पता होना चाहिए कि लिक्विफिकेशन जो है ना वो डिपेंड करता है गैस के मॉलिक्यूल्स के बीच में फोर्स पर, अट्रैक्शन फोर्स पर। अट्रैक्शन फोर्स जितने ज्यादा होते हैं गैस के मॉलिक्यूल्स के बीच में, हम ये बोलते हैं गैस के लिक्विफिकेशन की टेंडेंसी उतनी ज्यादा होती है। और ये जो कर्व का डिप होता है, ये जो डिप होता है ये वास्तव में जो है वो इंडिकेट करता है इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स को, इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स को। तो इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन फोर्स ज्यादा होंगे तो लिक्विफिकेशन आसानी से होगा। और भैया ये जो है इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स, ये जो डिप है, ठीक है, हमें यही चेक करना। आप देखो CO2 के बीच में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स सबसे ज्यादा है तो CO2 का लिक्विफिकेशन सबसे आसानी से होगा, फिर CH4 का डिप ज्यादा है, फिर N2 का डिप ज्यादा है, और हाइड्रोजन का तो इनमें से डिप है ही नहीं, डिप सबसे कम है, ठीक है। तो यहाँ पर जो वो यही ऑर्डर आएगा हमारे पास किसका भैया, लिक्विफिकेशन का, यानी option number first is correct, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन जो है वो हमें बोल रहा है कि भैया fraction of molecules are plotted against velocity of molecules according to Maxwell Boltzmann distribution law, the velocity corresponding to the points x, y and z, ठीक है। तो ये x है, ये y है और ये z है, ठीक। अब ये जो है वो कौन सा क्या होगा, तो भैया आपको ये पता होना चाहिए मैक्सवेल का जो वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कर्व है, इसमें सबसे पहले तो हमारे पास आता है मैक्सिमम प्रोबेबल स्पीड। तो मैक्सिमम प्रोबेबल स्पीड में हम ये बोलते हैं कि भैया वो स्पीड जो मैक्सिमम फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल जो है वो उसके पास हो, यानी मैक्सिमम मॉलिक्यूल्स के पास जो स्पीड होती है उसको हम बोलते हैं वीएमपी, मैक्सिमम प्रोबेबल स्पीड। और आप यहां पर देखो कि मैक्सिमम इधर तो है फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स, तो ये वाली जो स्पीड है जो एक्स है ये मैक्सिमम फ्रैक्शन के पास है, तो इसका मतलब एक्स तो हो जाएगा क्या, वीएमपी। अब इसके अलावा हमारे पास वीआरएमएस और वी एवरेज भी है, तो हमें ये पता होना चाहिए कि वीएमपी सबसे कम होता है, इसके बाद में आता है वी एवरेज और वीआरएमएस सबसे ज्यादा होता है, ठीक है। तो अब यहां पर देखो जरा कि यहां पर वेलोसिटी सबसे ज्यादा है, तो यानी कि ये तो हो गया वीआरएमएस, और यहां पर फ्रैक्शन सबसे ज्यादा है तो ये वीएमपी, बीच वाला जो बच गया वो कौन सा हो जाएगा, वी एवरेज, ठीक है। तो एक्स वाई एंड जेड पूछा है, तो एक्स तो हमारे पास क्या है वीएमपी, वाई जो है वो हमारे पास क्या है वी एवरेज, और जेड क्या है वी आरएमएस, यानी ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिएगा क्या बोल रहा है। क्वेश्चन है अपने पास कि 2.8 gram of nitrogen gas at 300 Kelvin and 20 atm was allowed to expand isothermally against a constant external pressure of 1 atm, which is correct for the process. देखो जरा कि आपको ये बोला है कि 20 एटीएम तथा 300 केल्विन पर नाइट्रोजन गैस के 2.8 ग्राम को समतापीय रूप से एक एटीएम के नियत बाह्य दाब के विरुद्ध, देखो जरा कि प्रोसेस कौन सा है। सबसे पहले प्रोसेस की बात करें तो प्रोसेस हो गया अपने पास आइसोथर्मल। जब भी वर्क डन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आता है ना पूरी थर्मोडायनेमिक्स में, तो आपको एक ही चीज ध्यान में रखनी होती है। वर्क डन से रिलेटेड क्वेश्चन में हम ये ध्यान में रखेंगे कि भैया सबसे पहला काम हमारा होना चाहिए प्रोसेस आइडेंटिफाई करने का। तो समतापीय आइसोथर्मल ये दे रखा है। अब 1 एटीएम के नियत बाह्य दाब के विरुद्ध, भैया नियत बाह्य दाब है तो ये वाला जो है वो इरिवर्सिबल को इंडिकेट करता है, इरिवर्सिबल प्रोसेस को। तो हमारे पास जो है वो प्रोसेस हो गया आइसोथर्मल इरिवर्सिबल प्रोसेस, ठीक। तो अगर मैं W कैलकुलेट करूंगा तो ये हमारे पास आता है भैया P एक्सटर्नल और ये आ जाएगा V2 minus V1, ये हमारे पास आ जाएगा, ठीक। या फिर जो है वो हमें पता है समतापीय है तो हम फर्स्ट लॉ लगा देते हैं थर्मोडायनेमिक्स का, W इक्वल टू या delta E equal to Q plus W। समतापीय प्रक्रम में डेल्टा E का मान क्या होता है, जीरो होता है। क्यों? क्योंकि भैया डेल्टा E इक्वल टू हम बोलते हैं N C V delta T, और N C V delta T, delta T zero हो गया तो डेल्टा ई भी क्या हो गया, जीरो। डेल्टा ई बोल दो या डेल्टा यू बोल दो, तो डेल्टा यू की वैल्यू तो क्या होगी, जीरो होगी। तो इसका मतलब सेकंड ऑप्शन तो आ ही नहीं सकता, है ना। और फिर Q is equal to जो है वो हमारे पास निकल के आएगा क्या, माइनस डब्ल्यू, है ना। तो इसका मतलब यह है कि Q और W ये दोनों बराबर होंगे और दोनों जो है वो एक दूसरे से अपोजिट होंगे। अब हम चेक कर लेते हैं भैया, देखना कि हमारे पास जो है वो एक तो ये वाला ऑप्शन है, ठीक है, Q की वैल्यू जीरो होगी या नहीं होगी ये भी हम चेक कर लेते हैं। तो अब आपको ये बोल रहा है देखो 20 एटीएम तथा 300 केल्विन पर नाइट्रोजन के 2.8 ग्राम को, ठीक है, इनिशियली प्रेशर कितना है, 20 एटीएम है। फिर आपको बोल रहा है कि समतापीय रूप से एक एटीएम के नियत बाह्य दाब के विरुद्ध प्रसारित किया जाता है, ठीक है, यानी कि हमारे पास जो है वो एक एटीएम का नियत बाह्य दाब है। तो अब मुझे वर्क डन कैलकुलेट करना है। हाँ तो देखो कि ये जो है वो अपने पास है आइसोथर्मल, और आइसोथर्मल में अब वर्क हमें निकालना है कि कितना होगा, तो हमें देखो इसकी जरूरत पड़ेगी, एक तो पी एक्सटर्नल, तो पी एक्सटर्नल तो अपने पास कितना हो जाएगा, जो फाइनल प्रेशर होता है वो पी एक्सटर्नल, फाइनल प्रेशर है 1, तो पी एक्सटर्नल 1। अब मुझे V1 और V2 की जरूरत पड़ेगी। तो अब V1 और V2 निकालने के लिए आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना कि पहले प्रेशर कितना है, पहले प्रेशर है 20 एटीएम, पहले जो है गैस के मोल कितने हैं 2.8 है, पहले टेम्परेचर कितना है 300 केल्विन है, तो मैं लगा देता हूं PV equal to nRT, तो इसको मैं बोल देता हूं क्या, P1 V1, ठीक है। तो मैं P1 निकालना चाहता हूं, तो इनिशियली मोल कितने आ गए 2.8, यानी कि 0.1 मोल आ गया। R की वैल्यू जो है 1/12 लेंगे, टेम्परेचर कितना 300 केल्विन डिवाइड बाय हमें जो है वॉल्यूम 1 निकालना है, V1 P1 नहीं निकालना है, P1 तो हमें दिया है, तो हमें तो V1 की वैल्यू चाहिए, तो V1 और नीचे आ जाएगा कितना 20, ठीक है, ये तो आ गया V1। अब V2 भी मैं ऐसे ही निकालूंगा, तो V2 निकालने के लिए मोल तो मेरे पास वही 0.1 है, आर की वैल्यू वन बाई ट्वेल्व, टेम्परेचर कितना है थ्री हंड्रेड केल्विन, और डिवाइड बाय अब प्रेशर कितना कर दिया वन एटीएम कर दिया। ये लो वी वन आ गया, वी टू आ गया। इसको सॉल्व करोगे ये पॉइंट वन टू थ्री के आसपास आएगा, इसको सॉल्व करोगे टू पॉइंट फोर लीटर के आसपास आएगा। तो अब आप सॉल्व करके जब W निकालोगे तो जो भी अपने पास रिजल्ट आ रहा है उसको वन जीरो वन पॉइंट थ्री से मल्टीप्लाई कर देना, ठीक। तो one point, one zero one point three से मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा किसमें, जूल में। तो जूल में जब W निकालोगे तो ये हमारे पास आएगा भैया minus two thirty six point nine five exactly आएगा इतना, ठीक है, सॉल्व किया हुआ है। तो ये हमारे पास W आएगा। अब W माइनस होगा कि प्लस होगा, तो भैया प्रसार कार्य है तो हम कौन सा वाला लेंगे, माइनस वाला ही होगा, माइनस में ही आएगा, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसमें क्या रहेगा, सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दस देखिएगा कि which expansion will produce more change in entropy during reversible and isothermal process. तो भैया किसी भी प्रोसेस में डेल्टा एस निकालने का तरीका ये होता है N C V L N T two by T one plus N R L N V two by V one, ठीक है। तो अब यहां पर आइसोथर्मल प्रोसेस हो तो ये टर्म क्या हो गई, जीरो हो गई। तो डेल्टा एस हमारे पास आएगा एन आर एल एन है तो इसको दो पॉइंट तीन सौ तीन में कन्वर्ट कर लेता हूं, ये आ जाएगा एन आर और ये आ जाएगा log V two by V one. अब भैया देखो सब में तीनों गैस के मोल कितने हैं, वन वन वन, तीनों के मोल कितने हैं, वन है, ठीक है। फिर जो वॉल्यूम चेंज देखता हूँ, V two by V one, इसके लिए मैं V two by V one निकालता हूँ तो V two by V one दो लीटर से बीस लीटर तक, तो ये आएगा कितना दस। इसके लिए V two by V one निकालता हूँ तो ये भी आएगा दस। इसके लिए V two by V one निकालता हूँ तो ये भी कितना आ रहा है, दस आ रहा है। तो V two by V one अगर सब में सेम है तो आर तो कांस्टेंट है ऑलरेडी, मोल सबके बराबर है, तो इसका मतलब एंट्रोपी चेंज सब में क्या आएगा, बराबर आएगा, सब में बराबर आएगा एंट्रोपी चेंज, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है भैया क्वेश्चन नंबर ग्यारह, देखिएगा आपको क्या बोल रहा है कि consider the following statement, all liquid substance crystallizes into a solid, ठीक है। मतलब आपको जो है वो तीन चार ये एक तरीके से स्टेटमेंट दिया है, तो change in entropy will be respectively. तो भैया देखो कि जब लिक्विड सॉलिड में क्रिस्टलाइज होता है तो एंट्रोपी क्या होती है, घटती है। लिक्विड सॉलिड में कन्वर्ट हो रहा है तो एंट्रोपी क्या होगी, घटेगी। तो पहले में जो है वो चेंज कैसा आएगा, नेगेटिव आएगा। दूसरा जो है वो temperature of a crystal is increase, भैया टेम्परेचर बढ़ाओगे तो एंट्रोपी क्या होगी, बढ़ेगी। तो यहाँ पर जो है वो ये कैसा आ जाएगा, पॉजिटिव आ जाएगा। यहाँ पर प्रेशर को क्या कर दिया, कम कर दिया, प्रेशर को कम करते हैं, गैस के प्रेशर को कम करते हैं तो एंट्रोपी बढ़ती है। यहाँ पर भी कैसा आएगा, पॉजिटिव। और फिर देखो यहाँ पर जो है वो गैसेस, इधर जो है वो गैस है, इधर गैस नहीं है, तो भैया यहाँ पर एंट्रोपी चेंज कैसा आएगा, नेगेटिव आएगा। तो नेगेटिव पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव, तो ऐसा कोई ऑप्शन है सेकंड वाला, तो ये वाला अपना क्या है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर बारह आपको क्या कह रहा है कि ये कह रहा है in a closed insulated container a liquid is stirred with a paddle to increase its temperature, ठीक है।
In this process which of the following is true. एक बंद ऊष्मारोधी पात्र है, ठीक है, यानी कि उसमें जो है वो हीट का चेंज नहीं होगा, ऊष्मारोधी है, तो क्यू की वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। तो जिसमें क्यू जीरो नहीं है वो तो आंसर नहीं होगा, चौथा ऑप्शन नहीं हो सकता। क्यू की वैल्यू क्या आएगी, जीरो आएगी, ठीक। फिर आगे आपको बोल रहा है कि द्रव के तापमान में वृद्धि करने के लिए, अब तापमान में जो है वो क्या कर रहा है भैया, वृद्धि कर रहा है, तो तापमान अगर चेंज हो रहा है तो डेल्टा ई की वैल्यू भी कभी जीरो नहीं आएगी, ये भी जीरो नहीं आएगा, डेल्टा ई जीरो नहीं आएगा, तो डेल्टा ई इसमें जीरो दे रखा है, यानी ये भी ठीक नहीं है। फिर आके आपको बोल रहा है द्रव को पेडल द्वारा हिलाया जाता है, तो इस क्रम के लिए कौन सा सत्य है। तो भैया देखो जरा कि अगर हम फर्स्ट लॉ की बात करें, delta A equal to Q plus W, ऊष्मारुद्ध पात्र है तो क्यू जीरो आ गया, यानी डेल्टा ई जो है वो डब्ल्यू के बराबर आएगा, और हमें पता है डेल्टा ई जीरो नहीं होगा तो डब्ल्यू भी जीरो नहीं होगा, ठीक है, जबकि क्यू क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। तो ऐसा कोई ऑप्शन है क्या अपने पास? ऐसा एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर थर्ड, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको बोल रहा है, देखो जरा कि which of the following equation is equation is correspond to the definition of enthalpy of formation. भैया देखो एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन को कौन सी रिएक्शन इनमें से परिभाषित नहीं करती है। एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन हम में हम बोलते हैं कि आपको किसी भी किसी भी कंपाउंड का एक मोल बनाना होता है और इसके एलिमेंट्स की थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट से बनाना होता है। पहली बात तो वन मोल बनाओ और फिर थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट से बनाओ। जैसे इसमें चेक करते हैं, मेथेनॉल है, गैस है, इसका एक मोल बन रहा है और किस किस से बन रहा है, हाइड्रोजन से बन रहा है, इसमें एलिमेंट हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन अपनी थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में, ये तो ठीक है। ऑक्सीजन से बन रहा है, ये भी अपनी थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में है। कार्बन अपनी थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में नहीं है, कार्बन की थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट होती है ग्रेफाइट। तो पहला ये जो है वो हीट ऑफ फॉर्मेशन को डिफाइन नहीं करेगा। दूसरे वाले में जो है वो ये एक मोल लिक्विड बन रहा है, ठीक है, ये थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में है, ठीक है, ये भी थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में है, और ये कार्बन ये भी अपने थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में है। इस रिएक्शन में जितनी भी हीट रिलीज होगी या एब्जॉर्ब होगी वो जो है वो heat of formation of methanol के इक्वल होगी, ये वाला सही है। फिर यहाँ पर दो मोल बन रहा है तो दो मोल नहीं, एक मोल बनना चाहिए। फिर यहाँ पर एक मोल बन रहा है लेकिन ये कार्बन जो वो डायमंड में है तो ये भी हीट ऑफ फॉर्मेशन नहीं है। तो ये है भैया अपने पास क्वेश्चन नंबर तेरह। नेक्स्ट चलता है क्वेश्चन नंबर चौदह, देखिएगा आपको क्या बोल रहा है कि the heat of hydrogenation of ethene is X one and the heat of heat of benzene that of benzene is X two. Benzene के लिए एक्स टू है। The resonance energy of benzene will be, तो एथीन की हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा एक्स वन है, बेंजीन की कितनी एक्स टू है, तो बेंजीन की अनुनादी ऊर्जा क्या होगी? भैया एथीन की हमें हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा लेनी है, ये एथीन है, ये हाइड्रोजनीकरण की ऊष्मा हो गई, ठीक। तो यानी कि अगर एक बॉन्ड तोड़ा तो कितनी हीट रिलीज हुई, एक्स वन हीट रिलीज हुई, ठीक है। हीट ऑफ हाइड्रोजनेशन हमेशा रिलीज हीट होती है। अब बेंजीन के केस में हमें ऐसे कितने बॉन्ड तोड़ने पड़ेंगे? बेंजीन के केस में हमें ऐसे तीन बॉन्ड तोड़ने पड़ेंगे, यानी कि जब बेंजीन को मैं साइक्लोहेक्सेन में बदलूंगा तो डेल्टा एच की जो वैल्यू होनी चाहिए ना, वो कितनी होनी चाहिए, वो माइनस थ्री एक्स वन इतनी होनी चाहिए।
लेकिन भैया बेंजीन में इसके अलावा साथ में रेजोनेंस एनर्जी के इक्वल एनर्जी भी रिलीज होगी, ठीक। अब रेजोनेंस एनर्जी रिलीज होने वाली एनर्जी है तो इतनी एनर्जी साथ में रिलीज होगी। अब ये रिलीज होगी और बोल रहा है डेल्टा एच है कितना बेंजीन के लिए, तो डेल्टा एच जो है वो अपने पास है कितना, एक्स टू है, ठीक है। यानी कि बेंजीन के लिए ये वाली वैल्यू आपको दे दी कितनी, X two minus X two equal to minus, ठीक, ये आ जाएगा थ्री एक्स वन प्लस साथ में मैग्नीट्यूड ऑफ रेजोनेंस एनर्जी, हाँ ये कैंसिल हुआ, तो यहां से मैं ऐसा बोलूंगा magnitude of resonance energy equal to आ गया X two minus three X one. अब क्योंकि रेजोनेंस एनर्जी जो है वो रिलीज हीट होती है तो आपको इसको नेगेटिव से माइनस से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो रेजोनेंस एनर्जी निकल के आएगी अपने पास कितनी, थ्री एक्स वन माइनस कितना एक्स टू। ये हमारे पास ओवरऑल रेजोनेंस एनर्जी निकल के आएगी, यानी option number second is correct, ठीक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन अपने पास है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। देखिएगा क्या कह रहा है कि given two process P four solid six C L two, ये P C L three liquid में बदल रहा है और ये एक रिएक्शन और दी है, आपको बोला the value of heat of formation of P C L five solid. देखो भैया heat of formation of P C L five करना है, है ना, तो आपको क्या करना पड़ेगा, पी सी एल फाइव को बनाना पड़ेगा, इसका एक मोल बनाना है। और एक मोल कैसे बनाऊंगा, इसके एलिमेंट्स की थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट से बनाऊंगा। तो एक तो सी एल टू है तो five by two C L two gas लेना पड़ेगा, प्लस साथ में आपको पी फोर लेना पड़ेगा, तो यहां पर आ जाएगा वन फोर। तो ये इसके हीट ऑफ फॉर्मेशन की रिएक्शन है। इस रिएक्शन की जितनी भी एंथैल्पी होगी वो पूरी की पूरी इक्वल होगी heat of formation of PCl5 के। तो अब हमें क्या करना है, इस रिएक्शन की एंथैल्पी निकालनी है, जो इस रिएक्शन की एंथैल्पी आएगी वही अपना क्या होगा, आंसर होगा। तो यहां पर चेक करता हूं भैया, आपको इन दोनों रिएक्शन के साथ कुछ भी करो कि ये वाले रिएक्शन बन जाए। तो इसमें एक तो PCl5 चाहिए, ठीक है। अब मैं काम कर रहा हूं, देखना जरा कि ऊपर वाली जो रिएक्शन है, ठीक है, ऊपर वाली रिएक्शन को मैं वन बाई फोर से डिवाइड कर रहा हूं। तो ऊपर वाली रिएक्शन को मैं वन बाई फोर से डिवाइड करूंगा तो हमारे पास देखो ये इक्वेशन बनेगी one by four P four plus one by four से डिवाइड करूंगा तो ये हमारे पास आ जाएगा कितना, सिक्स बाई फोर, और यहां पर आ जाएगा C L two is converting into, यहां पर आ जाएगा क्या, पी सी एल थ्री। तो जब आपने इस पूरी रिएक्शन को वन बाई फोर से डिवाइड किया है तो इसका डेल्टा एच भी जो है वो कितने से डिवाइड हो जाएगा, वन बाई फोर से डिवाइड हो जाएगा, ठीक। और फिर नीचे वाली रिएक्शन को रखो आप एज इट इज, नीचे वाली रिएक्शन है अपने पास पी सी एल थ्री और साथ में ये आ गया सी एल टू और इधर आ जाएगा पी सी एल फाइव। इसको छेड़छाड़ नहीं करी तो इसका डेल्टा एच उतना ही रहेगा, कितना, माइनस का एक सौ सैंतीस। और अब इन दोनों रिएक्शंस को आप ऐड कर दो, इनको ऐड करोगे तो P C L three P C L three cancel हुआ, तो हमारे पास नेट इक्वेशन निकल के आएगी P C L one by four P four plus, यहां पर देखो जरा कितना आ रहा है, थ्री बाई टू, थ्री बाई टू और एक सी एल यहां से है, यानी कि कितना आ गया five by two C L two is converting into P C L five, यानी हमें जो रिएक्शन चाहिए थी वो रिएक्शन हमें मिल गई है। तो अब इस रिएक्शन के लिए जो डेल्टा एच आएगा ना वो इक्वल होगा ये प्लस ये, तो कहने का मतलब डेल्टा एच इक्वल टू आ जाएगा माइनस बारह सौ सत्तर डिवाइड बाई चार और माइनस का एक सौ सैंतीस। ये लो जी, ये मेरे पास डेल्टा एच आ गया, ठीक है। तो इसको जब सॉल्व करोगे तो ये हमारे पास निकल के आएगा कितना, माइनस का चार सौ चौवन पॉइंट पांच, यानी option number second is correct, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो है वो अपने पास है क्वेश्चन नंबर सोलह। देखिएगा आपको क्या बोल रहा है कि equal volume of one molar H C L and one molar H three P O four. भैया देखो एच सी एल जो है ये तो अपने पास स्ट्रॉन्ग एसिड है और H three P O four जो है ये अपने पास कैसा है, ये वीक एसिड है। Are neutralised by excess N A O H, दोनों को जो है वो एन ए ओ एच के साथ न्यूट्रल करवाया है। एन ए ओ एच यहाँ पर भी काम में आ रहा है और एन ए ओ एच यहाँ पर भी काम में आ रहा है। इसका वन मोलर है, इसका भी वन मोलर है, ठीक है। अब भैया देखना जरा कि वन मोलर है तो इसका इक्विवेलेंट यहाँ पर इक्विवेलेंट कितने कितने होंगे, वन वन इक्विवेलेंट होंगे, और दोनों के जो है वन वन इक्विवेलेंट अगर मैं लेता हूं तो यहाँ पर रिलीज हीट जो है वो आपको बोल रहा है कि देखो एच सी एल और एन ए ओ एच दोनों का जो है वो मतलब वॉल्यूम इक्वल है, जितना वॉल्यूम एच सी एल का उतना ही एच थ्री पी ओ फोर का। तो यहाँ पर जो है वो एच सी एल के केस में तो रिलीज हीट कितनी है एक्स, और यहाँ पर रिलीज हीट जो है वो कितनी है वाई है। तो अब आपको बोल रहा है कि एक्स और वाई का सही रिलेशन क्या होगा। तो यहां पर देखिएगा हमें कैसे इसको करना है। सबसे पहले अगर मैं एच सी एल की बात करूं तो एच सी एल और साथ में क्या आया एन ए ओ एच, तो क्या बनेगा हमारे पास एन ए सी एल बनेगा और साथ में वाटर बनेगा, ठीक। अब यहां पर आपको बोल रहा है कि देखो इसका वन मोलर है, इसका वैलेंस फैक्टर कितना है वन ही है, तो नॉर्मेलिटी भी कितनी आएगी वन ही आएगी। मान लो इसका वॉल्यूम जो है वो वी है, तो इसके मिलीग्राम तुल्यांक जो आएंगे ना वो हमारे पास आएंगे कितने, एच सी एल है ना, ओके, तो एच सी एल है तो मैंने वॉल्यूम जो है मान लिया वी लीटर मान लो या वी एम एल मान लो, लीटर मान ले तो ज्यादा ठीक रहेगा। तो वन और भैया मिली या ग्राम तुल्यांक इसके आगे कितने वन we, ठीक। और यहाँ पर जो है वो इसके भी इतने ही ग्राम तुल्यांक होंगे। फिर जो वो तीसरा मैं अगर देखूं H three P O four को, और यहाँ पर जो है वो हमारे पास है एन ए ओ एच, तो यहाँ पर जो भी बनेगा अपने पास उससे हमें मतलब नहीं है। इसका वैलेंस फैक्टर तीन, तो इसकी नॉर्मेलिटी आएगी कितनी तीन, और इसका वॉल्यूम है वी, तो यहां पर ग्राम तुल्यांक कितने हैं थ्री we. तो अब यहां पर देखो जरा, यहां तो रिलीज हीट कितनी है, यहां रिलीज हीट है कितनी एक्स, और यहां पर रिलीज हीट जो होगी ना वो आप सोचो कि कितनी निकलनी चाहिए, निकलनी चाहिए थी एक ग्राम तुल्यांक अगर होता इसका क्योंकि एक ग्राम तुल्यांक स्ट्रॉन्ग एसिड एक ग्राम तुल्यांक स्ट्रॉन्ग से जो है वो कितनी निकल रही है, यहाँ पर x निकल रही है, तो एक से जो है वो x निकलनी चाहिए, तीन से तीन एक्स, क्योंकि इसके ग्राम तुल्यांक तीन गुने हैं, तो यहाँ पर जो निकलने वाली हीट भी तीन गुनी होनी चाहिए थी, यानी निकलनी चाहिए थी कितनी, तीन एक्स। लेकिन अब इसका कुछ पार्ट चला जाएगा इसको तोड़ने में, क्योंकि ये वीक है, तो इस तीन एक्स का कुछ पार्ट जो कि इसकी आयोनाइजेशन एनर्जी के इक्वल होगा वो जो है वो इसको तोड़ने में चला जाएगा। और अब आपको बोल रहा है ये डेल्टा एच है कितना, ये डेल्टा एच है वाई, यानी कि इसकी वैल्यू माइनस वाई के इक्वल है, उत्सर्जित ऊष्मा है तो माइनस होगा। तो यहां से मैं ऐसा बोलूंगा कि तीन x minus ionization energy is equal to क्या आया, वाई आया। क्लियर है बात। तो अगर मैं यहां से आयोनाइजेशन एनर्जी निकालूंगा ना, तो हमारे पास आयोनाइजेशन एनर्जी कितनी आएगी, तीन एक्स माइनस वाई। अब आप सोचो इन दोनों में से बड़ा कौन होगा, तो इन दोनों में से जो x बड़ा है, three x is greater than क्या आ रहा है, वाई आ रहा है, क्योंकि आयोनाइजेशन एनर्जी हमेशा पॉजिटिव होती है, हमेशा दी जाने वाली एनर्जी होती है, तो भैया हमेशा जो हो थ्री एक्स की वैल्यू वाई से क्या आएगी, ज्यादा आएगी। यह है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिएगा, आपको क्या बोल रहा है कि enthalpies of solution of BaCl2 and BaCl2 two H two. अब भैया इनके एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन की बात कर रहा है, कहने का मतलब BaCl2 को अगर मैं H2O excess में मिलाऊंगा, ठीक है, तो हमारे पास बनेगा भैया BaCl2 aqueous, ठीक। और फिर जो वो दूसरा है हमारे पास BaCl2 dot two H two O को अगर मैं H2O excess में मिलाऊंगा तो भी हमारे पास यही बनेगा क्या, BaCl2 aqueous, ठीक है, एक्सेस में मिलाया तो BaCl2 aqueous बनेगा। और इसको भी एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन, यानी यहाँ डेल्टा H कितना है, यहाँ का डेल्टा H आपको दे दिया माइनस ट्वेंटी और यहाँ का डेल्टा H आपको दे दिया कितना, आठ, ठीक। अब आपको बोल रहा है तो दी गई अभिक्रिया के लिए, मतलब आप कुछ भी करो इन दोनों रिएक्शन से आपको ये वाले रिएक्शन बनानी है। अब ये वाले रिएक्शन बनाने के लिए मैं काम कर रहा हूं, इस रिएक्शन को फ्लिप कर रहा हूं और इसको फ्लिप करके जो है वो मैं क्या कर रहा हूं, दोनों को जोड़ रहा हूं। तो इसको फ्लिप कर दूंगा तो हमारे पास जो है वो डेल्टा एच भी क्या हो जाएगी, फ्लिप हो जाएगी, मतलब ये प्लस आठ है माइनस आठ हो जाएगा। और जब जोड़ दोगे तो ये वाली रिएक्शन आ रही है, इन दोनों को जोड़ने पर, इसको फ्लिप करके जोड़ने पर ये रिएक्शन बन रही है, तो भैया डेल्टा एच भी जुड़ जाएगा, तो माइनस का बीस यहाँ से माइनस का आठ यहाँ से, टोटल कितना आ जाएगा, माइनस का अट्ठाईस, यानी कि option number second is correct, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, तो क्वेश्चन नंबर अठारह देखिएगा, आपको क्या बोल रहा है कि with, with the help of following data find out the change in heat content for the reaction. निम्न आंकड़ों की सहायता से अभिक्रिया के पूर्ण ऊष्मा परिवर्तन का परिकलन कीजिए, ठीक है। अब देखना कि आपको जो है एक रिएक्शन तो ये दे रखी है और सबके लिए बॉन्ड एंथैल्पी आपको दे रखी है, एक तरीके से बंध ऊर्जा का मान आपको दिया है। तो मैं एक काम करता हूं, इस रिएक्शन के लिए आपको क्योंकि डेल्टा एच निकालना है, तो डेल्टा एच अगर बॉन्ड एंथैल्पी दिया है तो हम क्या करते हैं, total bond enthalpy of reactant minus total bond enthalpy of product. C two H four आपको दिया है, तो सी टू एच फोर में आप देखना एक तो है अपने पास carbon carbon double bond plus चार बॉन्ड अपने पास है कार्बन हाइड्रोजन के, फिर प्लस एक बॉन्ड अपने पास है कौन सा, हाइड्रोजन हाइड्रोजन का, ये तो है total enthalpy, bond enthalpy of reactant minus total bond enthalpy of product. तो भैया यहाँ पर एक बॉन्ड तो होगा अपने पास कार्बन कार्बन का, ठीक है, फिर प्लस छह बॉन्ड अपने पास होंगे कौन से, कार्बन हाइड्रोजन के। अब इसको थोड़ा सा हम सॉल्व कर लेते हैं, तो ये जो है वो क्या हुआ, कैंसिल हुआ। नेट इक्वेशन ये निकल के आएगी delta H equal to bond enthalpy of carbon double bond carbon plus bond enthalpy of hydrogen hydrogen minus bond enthalpy of carbon carbon plus minus two into bond enthalpy of carbon hydrogen. अब यहाँ पर जो है वो हम डेटा पुट कर देते हैं, तो मैं डेटा रखूंगा तो कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन की बॉन्ड एंथैल्पी तो है 610, ठीक है, प्लस हाइड्रोजन हाइड्रोजन की कितनी है, हाइड्रोजन हाइड्रोजन की 436 माइनस कार्बन कार्बन की कितनी है, ये है भैया 348, ठीक है, माइनस, और हाइड्रोजन कार्बन की कितनी है, ये है ट्वाइस इंटू फोर वन थ्री, ठीक। तो ये अपने पास आएगा और इसको सॉल्व करोगे तो ओवरऑल जो है ये निकल के आएगा माइनस का 128 किलो जूल, यानी option number first is correct, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपका ये सेक्शन जो है वो आपने अच्छा किया होगा। नेक्स्ट सेक्शन की तरफ अपन बढ़ते हैं। हाँ तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपको ये बोल रहा है कि calculate the work done by the reaction, ठीक है, इन लीटर एटीएम। भैया आगे बढ़े, इससे पहले जो है मैं बता देता हूं कि किसी भी रिएक्शन के लिए जब हम वर्क डन निकालते हैं ना, तो W जो है ये इक्वल आता है भैया डेल्टा एनजीआरटी के, ठीक है। तो अब आपको ये बोल रहा है कि when point three one two five mole of hydrogen gas is collected at 273 kelvin at 1 ATM pressure, ठीक है। तो आप यहां पर जो है वो हाइड्रोजन गैस का कितना मोल दिया आपको, पॉइंट थ्री वन टू फाइव, ठीक। तो एक्चुअल में जो है वो जब हम वर्क डन कैलकुलेट करेंगे इसके लिए, तो हमें जो है वो डेल्टा एनजी की जो वैल्यू लेनी है, डेल्टा एनजी की वैल्यू वैसे इस रिएक्शन के लिए कितनी आ रही है, 1, लेकिन इस रिएक्शन में हाइड्रोजन के मोल कितने बन रहे हैं, केवल इतने ही मोल बन रहे हैं। तो अब इस केस में जो है वो आपको ये कंसिडर करना पड़ेगा कि हमारे पास एक्चुअल रिएक्शन जो होगी ना वो इतने मोल के अकॉर्डिंग होगी। कहने का मतलब हमें इतने मोल यहां पर बनाकर बाद में रिएक्शन को बैलेंस करना पड़ेगा। और खैर रिएक्शन को बैलेंस नहीं भी करेंगे तो भी काम चल जाएगा, क्योंकि ये एक्वस है, ये एक्वस है और ये सॉलिड है। डेल्टा एनजी में हमें केवल गैसों को शामिल करना है। तो वास्तव में यहां पर आपको डेल्टा एनजी की वैल्यू लेनी पड़ेगी कितनी, इतनी। और आर की वैल्यू जो है वो हमारे पास होती है कितनी, पॉइंट जीरो है ना, एट टू वन, ठीक। और टेम्परेचर कितना, 273, इसको सॉल्व करोगे तो ये निकल के आएगा कितना, 7, ठीक। तो ये है भैया अपने पास क्वेश्चन नंबर 1। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 2 देखिएगा। आपको ये बोल रहा है a mixture of non reacting gases exert a pressure of 5 atm. If one of the gases occupy 40% volume of the mixture, what would be its partial pressure in ATM? देखिएगा जरा कि हमारे पास जो है वो मिक्सचर है, कोई दो नॉन रिएक्टिंग गैसें हैं, टोटल प्रेशर जो है 5 एटीएम का है, एक का जो है वो 40%। भैया जो रेशियो जो है वॉल्यूम का होता है वही मोल का होता है। तो मान लो दो गैसें हैं ए और बी, ये 40% है और ये जो है वो कितना हो जाएगा 60%, यानी आप ये मान के चल सकते हो इसके 40 मोल है, इसके कितने मोल है 60 मोल है। अगर मैं रेशियो निकालूं दोनों का तो रेशियो आ जाएगा कितना टू रेशियो थ्री, यही होगा। तो भैया आप ये मान के चल सकते हो कि इसके 2 मोल है तो इसके कितने मोल है 3, तो यानी ए का मोल फ्रैक्शन आ जाएगा टू बाई कितना फाइव, और टू बाई फाइव अगर मोल फ्रैक्शन आ रहा है तो यहां पर मैं ये बोलूंगा कि पार्शियल प्रेशर ऑफ ए, तो पी टोटल कितना है 5, ठीक, और जो है वो यहाँ पर कितना आया टू बाई फाइव, तो ओवरऑल जो है ये कितना आ जाएगा 2 आ जाएगा, है ना। या फिर आप ये भी ध्यान में रख सकते हो, रख सकते हो कि जो रेशियो मोल का आता है वही रेशियो वॉल्यूम का आता है, वही रेशियो पार्शियल प्रेशर, पार्शियल प्रेशर का आता है और वही रेशियो जो है मोल फ्रैक्शन का भी आता है, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो है वो अपने पास है क्वेश्चन नंबर 3, देखिएगा difference between delta H and delta U for the combustion of benzene at 400 kelvin. भैया बेंजीन का कंबशन करवाना है तो बेंजीन होता है सी सिक्स एच सिक्स, और इसका जब कंबशन करवाऊंगा तो ऑक्सीजन गैस होती है और हमें जो है वो कंबशन से बनेगा सिक्स सी ओ टू, ये गैस है, और साथ में जो है वो अपने पास बनेगा भैया, अ, एच टू ओ बनेगा, सिक्स, थ्री एच टू ओ बनेगा। अब ये एच टू ओ जो है ये भी गैस फेज में होगा क्योंकि टेम्परेचर कितना 400 केल्विन है, ठीक है। इसको बैलेंस करते हैं तो 12 और 3 15, तो यहाँ पर आएगा कितना पंद्रह बटे दो, बेंजीन जो है वो लिक्विड फॉर्म में, ठीक। तो अभी मैंने आपको कहा था कि देखो रिलेशन ये आता है delta H equal to delta U plus delta N G R T, है ना। तो इन दोनों का जो डिफरेंस है delta H minus delta U, delta U यही इक्वल होगा किसके, डेल्टा एन जी आर टी। तो यानी ओवरऑल रिएक्शन के लिए डेल्टा एन जी आर टी की वैल्यू आपको बतानी है। तो डेल्टा एन जी की वैल्यू देखना 3 और 6 कितने हो गए 9, और इधर कितने हैं 7.5, यानी कि थ्री बाई टू। और टेम्परेचर जो है वो आपको दे दिया, आर की वैल्यू वन बाई ट्वेल्व ले लेता हूँ, टेम्परेचर जो है ये आपको दे दिया भैया। अच्छा आर की वैल्यू जो है वो है किलो जूल में हमें निकालना ना, तो किलो जूल में निकालना है तो आर की वैल्यू आपको लेनी पड़ेगी एक्चुअल में ट्वेंटी फाइव बाय थ्री, ये जूल में आ गया और ये 400 आ गया, ठीक है, टेम्परेचर। तो अब किलो में बदलना है तो किलो में बदलने के लिए आपको 1000 से इसको क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। ये कैंसिल हुआ, ये कैंसिल हुआ, ये कितना 2 टाइम्स हो गया, ठीक है, ये जो है 5 टाइम्स हो गया, तो टोटल कितना आएगा 5 आएगा, ठीक। तो ये है अपने पास क्वेश्चन नंबर 3। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन फोर देखिएगा कि 20 M L of hydrogen gas measured at 7 degree is heated to 77 degree, ठीक है, कि 7 से जो है वो कितना कर दिया 77 कर दिया। फिर what is the new volume of gas at the same pressure, ठीक है, प्रेशर कांस्टेंट है, अगर प्रेशर कांस्टेंट है तो हम बोलते हैं कि वॉल्यूम प्रोपोर्शनल होता है किसके, ठीक है, टेम्परेचर इन केल्विन। यहां से मैं बोल सकता हूं V one by V two is equal to T one by T two. तो इनिशियल वॉल्यूम तो आ गया कितना, 20। फाइनल वॉल्यूम आपसे पूछा है, इनिशियल टेम्परेचर आपको दिया है कितना, 7 डिग्री, तो 7 डिग्री का मतलब कितना हो गया, 280 केल्विन, ठीक है, 273 जोड़ते हैं ना, तो 280 केल्विन। अब जो है वो कितना कर दिया भैया, 77 कर दिया, यानी कि एक तरीके से जो है वो टेम्परेचर हो जाएगा कितना, 350 हो जाएगा, है ना। तो ये हमारे पास we to की वैल्यू निकल के आ गई कितनी, 350 मल्टीप्लाई बाय 20 डिवाइड बाय 280, ठीक है, ये कैंसिल हो गया, तो ये आ जाएगा अपने पास कितना, 700 बाय 28, तो ये कैंसिल हो गया कितना, 4 टाइम्स, तो ये अपने पास आ जाएगा 25 एम एल, ये नया वॉल्यूम निकल के आएगा, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। सिंपल सा काम है भैया, सिंपल सा पेपर है। How many times faster the helium will diffuses as compare to methane under identical condition of temperature and pressure. तो भैया रेट ऑफ डिफ्यूजन जो है ये हमें पता है कि मोलर मास के स्क्वायर रूट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो एक तो अपने पास है क्या, हीलियम है, एक हमारे पास सी एच फोर है, तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ R helium upon R C H four, M helium और ऊपर चला जाएगा एम सी एच फोर, ठीक। तो यहां से जो है मैं ऐसा बोल सकता हूँ R helium upon R C H four is equal to under the root mass of helium, molar mass कितना 4, ये कितना आ गया, ये आ गया 16, तो ये 4 टाइम्स जाएगा, रूट 4 की वैल्यू कितनी 2, तो R helium is equal to R helium is equal to twice of R C H four, ठीक है। कहने का मतलब है हीलियम के डिफ्यूजन की रेट सी एच फोर की डिफ्यूजन की रेट से कितनी है, 2 गुनी है, तो आंसर आएगा कितना, 2। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 6 देखिएगा, आपको ये बोल रहा है कि for which of the following substance the heat of formation in the standard state is 0। आपको ये पता होना चाहिए कि किसी भी एलिमेंट के लिए उसकी थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में हीट ऑफ फॉर्मेशन कितनी होती है, 0 होती है। तो शुगर अपनी थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में नहीं है, डायमंड अपनी थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में नहीं है, जिंक अपनी थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में है, जिंक सॉलिड इसके लिए 0 होगी, कार्बन ग्रेफाइट अपनी थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में इसके लिए 0 होगी, एल्यूमिनियम थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में है इसके लिए 0 होगी, बेंजीन अपनी थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में नहीं है, ब्रोमीन अपनी थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में नहीं है क्योंकि ब्रोमीन की thermodynamic reference state bromine liquid होती है, और फिर आयोडीन भी थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में नहीं है क्योंकि आयोडीन की थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट सॉलिड होती है। तो भैया ये अपने पास टोटल कितने आए, 3 ऐसे एलिमेंट है जो अपनी थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट में है, तो इनके लिए हीट ऑफ फॉर्मेशन कितनी ली जाती है, 0 ली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो एक केमिकल रिएक्शन, इसके लिए आपको जो है दे रखा है डेल्टा एच और बोल रहा है कि 2 स्टेप में हुई, तो डेल्टा एच टू की वैल्यू क्या होगी। तो भैया देखना जरा कि वही बात, P से R बना तो डेल्टा एच वन दे दिया माइनस का 250, फिर आर से क्या बना, क्यू बना, तो यहाँ डेल्टा एच टू दे दिया आपको, मान लो एक्स कितना है मुझे नहीं पता, या डेल्टा एच टू ले लेते हैं, मुझे नहीं पता कितना है, ये तो कैलकुलेट करना है। इन दोनों का अगर ऐड कर दूंगा तो P से क्या बन जाएगा Q, तो यहाँ पर डेल्टा H जो है वो मेरे पास दे रखा है कितना, माइनस का 200। अब जब हम रिएक्शंस को ऐड करते हैं तो डेल्टा H भी क्या होता है, ऐड होता है। तो यहाँ पर मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि भैया delta H equal to delta H one plus delta H two. तो डेल्टा H जो है ये अपने पास है कितना, माइनस का 200, और डेल्टा एच वन है माइनस का 250 प्लस डेल्टा एच टू, ये लो। अब यहाँ से जो है मैं क्या करूंगा, डेल्टा एच टू की वैल्यू निकालूंगा। डेल्टा एच टू जो है ये अपने पास आ जाएगा माइनस का 200 प्लस का 250, बोले तो कितना आ जाएगा 50, ये लो आंसर आ गया। ठीक है, तो ये है भैया अपने पास क्वेश्चन नंबर 7। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 देखिएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 7 तक ही है। ठीक है, नेक्स्ट जो है वो यहाँ से अपने स्टार्ट होता है JEE एडवांस का पार्ट। तो एडवांस पार्ट का अभी हम सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं और इसमें भी केवल हम फिजिकल वाले पोर्शन का ही सॉल्यूशन देखने वाले हैं। टॉपिक सेम है, गैसियस स्टेट, थर्मोडायनेमिक्स, थर्मोकेमिस्ट्री। देखिएगा, हाँ तो देखो सबसे पहला है पैराग्राफ फर्स्ट, और पैराग्राफ जो है वो आपको ऐसा दिया है, आपको ये बोल रहा है कि consider the diagram to answer these questions. Initially flask A contain oxygen at 27 degree centigrade and 950 mm Hg pressure, इतना प्रेशर दे रखा है ए में। Flask B contain neon at 27, दोनों का टेम्परेचर सेम है और इसका प्रेशर जो है वो कितना है 900। Finally the two flask were joined by means of a narrow tube of negligible volume, ठीक है, equipped with a stopcock and gases were allowed to mix freely. The final pressure in the combined system was found to be 910 of Hg। ठीक है, तो मतलब फाइनल प्रेशर जब दोनों को मिला दिया तो हमारे पास इतना फाइनल प्रेशर मिला। पहले जो है वो इसका 950 है और दूसरे का 900 mm है, दोनों का टेम्परेचर 27 है, और फिर जो है वो 950 और 900 से बीच में एडजस्ट हो गया कितना 910। ठीक, अब जो है वो आपको क्या बोल रहा है कि what is the correct relationship between volumes of flask A and B. भैया देखना कि हमारे पास कंडीशन ऐसी है कि आप ये मान के चलो कि ये दो बल्ब है, ठीक, ये तो ए हो गया, ये बी हो गया। अब ये स्टॉप कॉक लगा है, इसमें तो O2 है और इसमें जो है वो नियॉन है, ठीक है। इसका प्रेशर जो है वो कितना है 950 और इसका प्रेशर कितना है, इसका प्रेशर है 900, ठीक है। और फिर जो है वो मान लो इसका वॉल्यूम तो है VA और इसका वॉल्यूम है हमारे पास कितना VB, ठीक। टेम्परेचर इसका 300, इसका भी टेम्परेचर कितना है 300। आप एक चीज सोचो कि आपने अगर स्टॉप को हटा दिया तो दोनों में प्रेशर बराबर हो जाएगा। जितने मोल, मान लो यहां पर एक मोल है, यहां पर दो मोल है, तो टोटल मोल कितने हो गए, तीन। तो स्टॉप को हटाने से पहले भी टोटल मोल तीन है, हटाने के बाद भी टोटल मोल कितने होंगे, तीन ही होंगे। तो हमें बस यही कंसेप्ट काम में लेना है, एन इनिशियल और एन फाइनल को इक्वल करना है। तो यहां पर मैं यही करने वाला हूं, ध्यान से देखिएगा। पहले मैं जो एन ए की वैल्यू निकाल लेता हूं, तो एन ए इक्वल टू होगा भैया P V upon R T. तो P V upon R T लगा देता हूं। तो प्रेशर जो है वो अपने पास है 950, वॉल्यूम है अभी मेरे पास वी ए अपॉन are और टेम्परेचर कितना है टी। क्लियर बात। इसको चाहो तो एटीएम में बदल सकते हो, लेकिन लास्ट में जो है वो कैंसिल हो जाएगा, तो बदलने की जरूरत नहीं है। एन बी जो है वो हमारे पास आएगा पीवी अपॉन आर टी, दोनों का टेम्परेचर तो सेम है। और जब दोनों को मिला दूंगा तो एन फाइनल जो निकालूंगा ना मैं, तो एन फाइनल जो निकल के आएगा ये आएगा भैया P final V final upon R T. और we final कितना हो जाएगा, दोनों का टेम्परेचर सेम है तो we final हो जाएगा V A plus V B, है ना। तो मैं ऐसा लिख सकता हूं, देखना N final is equal to N A plus N B. तो मेरे पास इक्वेशन आएगी भैया पी फाइनल, तो पी फाइनल तो आपको बोल रखा है कितना है 910, वी फाइनल कितना हो गया, ये हो गया भैया V A plus V B divide by R T is equal to N A, तो ये आया 950 V A upon R T plus ये आ गया 900 और V B upon R T, ये V B upon R T है, इसको सही कर लेता हूं, ये आया 900 वी बी अपॉन कितना आर टी, ठीक। तो ये आर टी से आर टी कैंसिल, और अगर आप इसको एटीएम में बदलोगे तो वो भी क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, ये सब कुछ कैंसिल हो गया। तो मेरे पास आया देखो 91 V A plus 91 V B is equal to 95 V A plus 90 V B, ठीक है। तो दोनों को हम एक तरफ कर लेते हैं, इसको तो इधर ले आओ, इसको इधर ले जाओ। तो मैं ऐसा बोलूंगा देखो 91 माइनस 90, तो ये आएगा V B is equal to 95 minus 91 4 V A. ये दोनों के बीच में रिलेशन आ गया V B is equal to 4 V A, यानी option number second is correct, ठीक है। तो ये तो है पहला क्वेश्चन। अगला जो है वो क्वेश्चन इसी में आपको बोल रहा है कि if volume of flask B was measured to be 10 litre, कि अगर बी का वॉल्यूम जो है ना वो 10 लीटर है, ठीक है, यानी V B is equal to 10, तो वी ए जो है वो कितना हो जाएगा अपने पास, इसका वन बाई फोर यानी 2.5 हो जाएगा। तो mass of oxygen gas present initially in flask A was, ठीक है, तो इनिशियली ऑक्सीजन का भार कितना होगा ये आपको पूछा है। तो भैया मैंने अभी आपको ये कहा कि हमारे पास कंडीशन ऐसी आ रही है कि अब आपको ये दे दिया कि यहाँ पर जो है वॉल्यूम कितना है 10 लीटर है, तो इसका वॉल्यूम कितना आ जाएगा, इसका वॉल्यूम 2.5 लीटर आ जाएगा, क्योंकि जो बी का वॉल्यूम है वो ए के वॉल्यूम का क्या है, 4 गुना है, ठीक है। तो अब आपको ये बोल रहा है कि हमारे पास देखो यहाँ पर प्रेशर जो है वो कितना है, प्रेशर आ गया ऑक्सीजन का कितना 950, ठीक है, टेम्परेचर कितना है 300, वॉल्यूम अपने पास है ही है तो मोल निकाल लेता हूं, तो एन इक्वल टू आ जाएगा P V, V कितना 2.5 बाई आर, आर की वैल्यू जो है वन बाई ट्वेल्व ले लेते हैं, और टेम्परेचर जो कितना आ गया 300, ठीक है। अब देखो अब 950 को आपको बदलना पड़ेगा किसमें, एटीएम में, ठीक है, इस बार बदलना पड़ेगा क्योंकि हम PV equal to NRT से मोल निकालना चाहते हैं। तो ये कैंसिल हुआ, कितनी बार जाएगा 25 टाइम्स, ये कैंसिल हुआ, ये 10 बार जाएगा, ठीक है, ये कैंसिल हुआ अपने पास, तो ये आया भैया 95 अपॉन, ये नीचे आ जाएगा अपने पास कितना seventy seven sixty, ninety five divide by seven sixty, ठीक है। अब देखिएगा तो भैया ये मोल आ गए। अब मास निकालने के लिए हम क्या करेंगे, केवल और केवल इसको 32 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ये नीचे आ गया कितना 760 मल्टीप्लाई बाय 32, इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा हमारे पास कितना 4 ग्राम, ठीक है। तो option number second is correct again. तो हमारे पास जो है ये है भैया question number second. Question number second के बाद में हम चलते हैं अगेन क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। देखिएगा अगेन आपको एक कर्व दिया गया है, आपको बोला है given curve is for 1 mole of an ideal gas, एक आइडियल गैस के लिए ग्राफ दिया है, वी और टी का ग्राफ है, ठीक है। अब आपको बोल रहा है सी पर दाब क्या होगा, इस पॉइंट पर प्रेशर क्या होगा। तो इस पॉइंट पर आप देखो टेम्परेचर 200 है और जो है वो अपने पास वॉल्यूम कितना है 10 है, एक मोल है। तो मैं लगा देता हूँ पीवी इक्वल टू क्या एन आर टी। तो अगर PV equal to N R T में लगाता हूँ तो हमारे पास तो प्रेशर निकालना है, तो एन की वैल्यू 1 आ गई, ये वन बाई ट्वेल्व आ गया, टेम्परेचर जो है वो यहाँ पर आ गया 200 और वॉल्यूम आ गया कितना 10, ठीक है। तो ये आ गया भैया कितना बीस बटे बारह, तो बीस बटे बारह का मतलब ये अपने पास निकल के आएगा कितना, लगभग 1.6 के आसपास। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। तो इसी का अगला क्वेश्चन भैया अपने पास है कि प्रोसेस सी से ए में किया गया कार्य, भैया सी से ए के दौरान कितना वर्क आपको करना पड़ेगा। भैया सी से ए ये वाला है, देखो सी से ए, आप देखो सी से ए कौन सा प्रोसेस है, ये आइसोथर्मल है। और जब भी ग्राफ की बात आती है तो हम एक आइडियल कंडीशन मानते हैं, आइडियल कंडीशन का मतलब इसको रिवर्सिबल मानते हैं। तो सी से ए अपने पास प्रोसेस हो गया। मैंने आपको पिछले पेपर में भी बताया था कि जहां कहीं पर वर्क डन की बात आती है वहां पर अगर वर्क डन निकालना है तो दिमाग में एक ही बात आनी चाहिए, आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रोसेस। सबसे पहले आपको प्रोसेस को आइडेंटिफाई करना आना ही चाहिए। तो अगर प्रोसेस को आइडेंटिफाई करें तो ये अपने पास हो गया भैया आइसोथर्मल, और आइसोथर्मल में कौन सा ग्राफ दे रखा तो रिवर्सिबल है, यह है रिवर्सिबल, आइसोथर्मल रिवर्सिबल ग्राफ है अपने पास। अब यहाँ पर जो है वो आइसोथर्मल रिवर्सिबल है तो W निकालने का तरीका आएगा माइनस दो पॉइंट तीन सौ तीन और ये आ जाएगा एन आर टी लॉग और ये आ जाएगा V two by V one, तो माइनस का दो पॉइंट तीन सौ तीन। अब जो है वो आपको एक तरीके से जो आ, मतलब वर्क डन पूछा है तो वर्क डन लीटर एटीएम में पूछा है, तो आप जो है वो एन की वैल्यू तो एक रख दो, आर की value one by twelve litre ATM वाली, और टेम्परेचर यहाँ पर कितना है 200 log V2 by V one, तो V2 पहले तो है 20, मतलब पहले तो है 10, बाद में कितना हो गया 20 हो गया, तो ये आ गया 20 बाई 10, यानी कि log 2, log 2 का मतलब कितना हो गया अपने पास, log 2 का मतलब 0.3010, तो ये log 2 और 2.303 ये मिलकर हो गए भैया अपने पास माइनस का कितना 0.693, ठीक है। और फिर जो है वो ये हो गया 1 और ये आ गया वन बाई ट्वेल्व, और इसको सॉल्व कर दो, ये लगभग आएगा हमारे पास कितना 11.38 के आसपास, ठीक। और 11.38 है, वॉल्यूम एक्सपेंड हो रहा है, तो अब आपको क्या बोल रहा है, देखो किया गया कार्य होगा, तो आप बोलोगे सर ये तो माइनस आ रहा है, लेकिन ऑप्शन में तो माइनस है ही नहीं। तो भैया किया गया कार्य आपको ये बोला है कि किया गया कार्य होगा वर्क डन, ठीक है। तो वर्क डन पूछा है तो इसका मतलब आपको केवल मैग्नीट्यूड पूछा है, क्योंकि वर्क डन में माइनस शामिल हो चुका है, ठीक है। तो ये अपने पास है भैया पैराग्राफ। नेक्स्ट सेक्शन की तरफ चलते हैं, वन और more than one type question. सबसे पहला क्वेश्चन देखिएगा, आपको ये बोल रहा है कि rate of effusion of an ideal gas through a hole depends upon. भैया देखो रेट ऑफ डिफ्यूजन जो है ना, ये हमारे पास बेसिकली प्रोपोर्शनल होता है P A by under the root M, ठीक है। इसके अलावा टेम्परेचर पर भी ये डिपेंड करता है, टेम्परेचर के भी प्रोपोर्शनल होता है। तो द प्रेशर ऑफ गैस, ठीक है, बिल्कुल भैया प्रेशर पर डिपेंड करता है, गैस के मोलर मास पर डिपेंड करता है, ये सरफेस एरिया होता है, ठीक है, आकृति पर डिपेंड नहीं करता है। तो फर्स्ट हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा और थर्ड हो जाएगा। ये अपने पास है भैया question number first. Next question की तरफ चलते हैं कि 0.28 gram of a gas occupied 224 ml STP at STP the gas could be, कौन सी गैस हो सकती है, मोलर मास निकाल लेता हूँ। तो भैया देखो जरा कि 24 डिवाइड बाय 22,400, तो मोल आ गए कितने, ten to the power minus two. तो ten to the power minus two mole का जो मास दे रखा है वो कितना दे रखा है, 0.28। तो एक मोल का मास कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा 28। और एक मोल का मास ही क्या होता है, मॉलिक्यूलर वेट, यानी इनमें से जिसका मॉलिक्यूलर वेट 20 है वो अपना आंसर सही है। नाइट्रोजन का 28 होता है, सीओ का 28 होता है, फिर सी टू एच फोर का इसका भी 28 होता है, तो ये हो जाएगा, ये हो जाएगा और ये हो जाएगा, उसका 92 होता है, ठीक है ना। तो ये हमारे पास हो गया भैया क्वेश्चन नंबर सेकंड। फिर इसी सेक्शन में क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिएगा, which of the following expression is या are correct for an adiabatic process. भैया एडियाबेटिक प्रोसेस के लिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो हम बोलते हैं पीवी की power gamma equal to constant, हम ऐसा बोलते हैं। तो यहाँ से मैं ऐसा बोल सकता हूँ, देखो जरा P one we one की power gamma is equal to P two V two की पावर गामा, एक तो ये एक्सप्रेशन आ जाएगा, तो हमारे पास ऑप्शन नंबर थर्ड ठीक है। तो P और V का ये रिलेशन आता है, तो भैया ये रिलेशन आने का तो सवाल ही नहीं होता है। फिर जो है वो अगर हम देखें P और T का रिलेशन, तो भैया यहाँ अगर मैं जो है T रख दूं, P V equal to N R T से यहाँ पर V की वैल्यू रख देता तो V की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी क्या, एन आर टी बाई P।
है ना। तो हमारे पास देखो एक्सप्रेशन क्या बन रहा है, P तो P है और फिर यहाँ पर आएगा हमारे पास N R T by P की पावर क्या आ जाएगी, gamma equal to constant के, ठीक। तो अगर मैं इसको देखूंगा तो एन आर ये पूरा का पूरा क्या है, कांस्टेंट में चला जाएगा। तो ये जो है वो अपने पास आया P अपॉन P की पावर गामा और T की power gamma equal to constant, यानी कि रिलेशन आएगा P की पावर वन माइनस गामा और T की power gamma equal to constant. ये लो, ये रिलेशन आ रहा है। अब भैया इसी रिलेशन से जो है वो अगर हम देखें तो क्या हमारे पास ऐसा कोई रिलेशन बनेगा क्या? मैं ऐसा बोलूंगा देखो P1 और ये आएगा one minus gamma, T one की power gamma is equal to P two और ये आ जाएगा वन माइनस गामा और ये आ जाएगा टी टू की पावर क्या, गामा। तो इसको आप ऐसा बोल सकते हो P one by P two और इसकी पावर तो आ गई वन माइनस गामा, और इसको मैं बोल सकता हूँ भैया T two by T one और इसकी पावर आ गई गामा। अगर यहाँ से पावर हटाओगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगी, ये नीचे चली जाएगी। तो क्या मेरे पास जो वो ऐसा एक्सप्रेशन बन रहा है P two by P one और ये हो जाएगा T one by T two, तो यहाँ पर हो जाएगा one minus gamma by gamma. ये ठीक है, ये बन रहा है अपने पास, ठीक है। तो ये हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया। तो पहला और चेक कर लेते हैं, टी और वी का रिलेशन भी देख लेते हैं। तो टी और वी के रिलेशन के लिए देखना जरा, हमारे पास है पीवी की power gamma equal to constant, P को हटा देता हूँ तो P की जगह मैं ये लिख सकता हूँ भैया N R T by V और ये हो गया V की power gamma equal to constant. Clear बात। तो यहां पर मैं ऐसा बोलूंगा कि भैया देखो T की पावर T इंटू we की पावर ये हो जाएगा गामा माइनस वन, ठीक है, तो is equal to constant. तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ T one by T two is equal to V two by V one की पावर कितनी हो जाएगी, गामा माइनस वन। तो भैया क्या ऐसा एक रिलेशन दे रखा है? बिल्कुल हमारे पास ऐसा एक रिलेशन और दे रखा है। तो यहाँ पर हो जाएगा अपने पास वही, ठीक है, ये भी ठीक लग रहा है, ये भी ठीक लग रहा है, ठीक है ना। अच्छा देखो कि इसमें जो है वो दे रखा है gamma minus one by gamma, ठीक है, हमने ठीक से देखा नहीं, तो वास्तव में जो रिलेशन आएगा P two by P one is equal to T one by T two, ये आएगा gamma upon one minus gamma, ठीक है ना। तो ये रिलेशन जो है वो ठीक नहीं है, बाकी ये वाला सही हो जाएगा और ये वाला सही हो जाएगा, ठीक है ना। तो अभी अपने जहां पर किया था वो थोड़ा सा जो है वो अपने ठीक से ध्यान नहीं दिया, तो यहाँ पर जो है ये पावर आएगी, जबकि यहाँ पर पावर कुछ अलग दे रखी है, हालांकि रिलेशन अपन ने यही डेराइव किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन जो है वो भैया अपने पास है select the state function among the following. तो स्टेट फंक्शन इनमें से कौन सा है? टेम्परेचर एक स्टेट फंक्शन है, एंट्रोपी एक स्टेट फंक्शन है, वर्क पाथ फंक्शन है, इसके अलावा एंथैल्पी जो है वो भी क्या है, एक स्टेट फंक्शन है। तो फर्स्ट, सेकंड एंड फोर्थ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन है भैया अपने पास, देखिएगा क्वेश्चन नंबर फाइव। तो फाइव नंबर बोल रहा है कि 100 ml of 0.25 molar H2SO4 जो कि एक स्ट्रॉन्ग एसिड है is neutralized with 200 ml 0.2 molar NH4OH In a constant pressure calorimeter which result in temperature rise of 1.4 degree centigrade. If heat capacity of calorimeter is 1.5 kilojoule per degree centigrade, which statement is correct? ठीक है, और नीचे आपको कुछ डेटा गिवन है कि भैया ये आपको दो अलग रिएक्शन दे रखी है। ठीक, आप ध्यान से देखो, HCl strong acid और ये स्ट्रॉन्ग बेस, तो स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस में कितनी हीट रिलीज होनी चाहिए, सत्तावन किलो जूल की हीट रिलीज होनी चाहिए। फिर यहाँ पर वीक एसिड वीक बेस दे रखा है, तो यहाँ पर 48.1 किलो जूल की हीट रिलीज हुई है। ठीक है, तो अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो आप देखना, इसमें यह बोल रखा है कि एक कांस्टेंट प्रेशर कैलोरीमीटर है और उसमें टेम्परेचर इंक्रीज 1.4 का है, और वहां पर जो है वो कैलोरीमीटर कॉन्स्ट या जो फिर जो हीट कैपेसिटी है कैलोरीमीटर की वो दे रखी है 1.5 किलो जूल पर डिग्री सेंटीग्रेड। तो मैं काम करता हूं, ये चेक कर देता हूं कि जब आपने इन दोनों की रिएक्शन करवाई, कहने का मतलब इसका तो इतना और इसका इतना, इतने इतने अमाउंट की जब रिएक्शन करवाई तो टोटल कितनी हीट रिलीज हुई। तो इसके लिए हम काम में लेंगे Q is equal to भैया C delta T। ठीक, तो C की वैल्यू 1.5 और डेल्टा T आपको दे रखा है कितना, 1.4। ठीक है, तो ये हम सबसे पहले ये निकाल लेते हैं 1.4 इंटू 1.5 कि टोटल कितनी हीट रिलीज हुई। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास आएगा 2.1 किलो जूल। ठीक है, अब देखिएगा कि कैलोरीमीटर में रिएक्शन कर रहा है, इसका जो है वो इतना मोलर और इसका इतना मोलर। मैं एक काम करता हूं, इनके ग्राम तुल्यांक निकाल लेता हूं। तो ग्राम तुल्यांक निकालूंगा तो इसका वैलेंस फैक्टर कितना है, दो, तो इसकी मोलरता तो आ जाएगी, मोलरता तो आ जाएगी कितनी, 0.5, मोलरिटी आएगी 0.5 और वॉल्यूम है कितना, 100। ठीक है, तो मेरे पास milligram equivalent, milligram equivalent of H two S O four, ये तो हमारे पास आएंगे कितने, 100 इंटू पॉइंट फाइव। और अगर हमें ग्राम इक्विवेलेंट निकालने हैं तो इसको 1000 से मैं क्या कर देता हूं, डिवाइड कर देता हूं, ये कैंसिल आया तो ये 0.05। ठीक है, ये तो ग्राम इक्विवेलेंट आए H two S O four के, मिली की जगह मैंने ग्राम इक्विवेलेंट में इसको कन्वर्ट कर लिया है, तो ये आए हमारे पास gram equivalent of H two S O four. और टोटल हीट जो है वो आ रही है कितनी, 2.1। फिर जो है मैं एक काम करता हूं, gram equivalent of N H four O H निकाल लेता हूं, और एन एच फोर ओ एच के लिए मैं निकालूंगा तो मैं करूंगा भैया 200 गुणा कितना, 0.2, और इसका वैलेंस फैक्टर एक ही डिवाइड बाय 1000। ठीक, ये कैंसिल हुआ तो ये हमारे पास आ जाएगा 0.04। तो इन दोनों में से ये लिमिटिंग रिएजेंट है, कहने का मतलब ये तो ज्यादा है ये कम है, तो जो भी रिएक्शन में हीट रिलीज होगी वो हमेशा लिमिटिंग रिएजेंट के अकॉर्डिंग ही होती है रिएक्शन। तो, तो भैया जो 2.1 किलो जूल हीट रिलीज हुई है वो वास्तव में 0.04 इक्विवेलेंट से रिलीज हुई है, और हम जब भी हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन की बात करते हैं वो पर इक्विवेलेंट के लिए होती है। तो 0.04 इक्विवेलेंट से कितनी हीट रिलीज हुई, 2.1।
तो एक इक्विवेलेंट से कितनी हीट रिलीज होगी, 2.1 डिवाइड बाय 0.04, तो ये इसको सॉल्व करोगे ये हमारे पास आएगा 52.5 किलो जूल। कहने का मतलब ये है कि भैया इन दोनों के लिए, इन दोनों की जो है वो बेसिकली यहां पर हीट कितनी रिलीज हुई है, 52.5 एक इक्विवेलेंट के लिए। अब आप देखो ये स्ट्रॉन्ग एसिड, ये जो है वो अपने पास weak base, strong acid weak base की जो कितनी आ रही है 52.5। तो यहां पर बोल रखा है HCl और N H, NH4OH, तो ये भी स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये वीक बेस है, इनके लिए भी कितनी आएगी 52.5 ही आएगी, ठीक, क्योंकि हमने एक इक्विवेलेंट के लिए कैलकुलेशन करी है। तो भैया क्योंकि heat of neutralisation acid base की नेचर पर डिपेंड नहीं करती, तो चाहे एक इक्विवेलेंट आप H2SO4 versus एक इक्विवेलेंट NH4OH ले लो, चाहे एक इक्विवेलेंट HCl versus एक इक्विवेलेंट NH4OH ले लो, दोनों में हीट सेम ही आएगी, ठीक है। फिर इसके बाद में आपको बोल रहा है कि enthalpy of dissociation of NH4OH, भैया देखो यहां पर स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस के लिए कितना दे रखा है 57, तो जो भी मतलब हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन होनी चाहिए थी 57, लेकिन निकल रही है कितनी 52.5, यानी कि 57 निकली और उस 57 का कुछ पोर्शन जो है वो अमोनियम हाइड्रोक्साइड को तोड़ने के काम में आ गया, जिसको हम बोलेंगे आयोनाइजेशन एनर्जी। तो जो है वो डिफरेंस जो आ रहा है ना वो वास्तव में किसका है, वो ionisation energy of NH4OH है। तो डिफरेंस जो आ रहा है वो आ रहा है 4.5 का, इसलिए हम बोलेंगे ये वाला भी ठीक है कि NH4OH के वियोजन की एंथैल्पी कितनी है 4.5 है, ठीक। फिर अगला क्वेश्चन जो है वो आपको बोल रहा है enthalpy of dissociation of CH3COOH is 4.6 kilojoule per mole. ये मैं निकाल के देख लेता हूं, देखिएगा जरा कि हमारे पास जो है ये एक रिएक्शन दे रखी है। अब इस रिएक्शन में टोटल हीट 48.1 किलो जूल रिलीज हुई। देखो जी रिलीज होनी चाहिए थी कितनी, 57, ठीक, क्योंकि स्ट्रॉन्ग एसिड स्ट्रॉन्ग बेस की 57 है तो नेचर पर तो डिपेंड होती नहीं है, रिलीज होनी चाहिए थी 57, 57 में से कुछ पोर्शन 4.5 तो कहां चला गया, 4.5 तो NH4OH को तोड़ने में चला गया। और मान लो इसकी आयोनाइजेशन एंथैल्पी X है तो X किसको तोड़ने में चला गया, CH3COOH को तोड़ने में चला गया, और ओवरऑल तब जाके रिलीज हुई कितनी, 48.1। अब इसको सॉल्व करते हैं, इसको सॉल्व करूंगा तो ये कैंसिल, ये आया 48.1, ये आ जाएगा कितना 52 पॉइंट कितना 5, और ये आया minus x, x equal to आ जाएगा भैया 52.5 माइनस 48 पॉइंट कितना आ जाएगा 1 आ जाएगा। क्या ये जो है वो 4.6 आ रहा है, मुझे तो ये नहीं दिख रहा है 4.6 आ रहा है, इसलिए तीसरा वाला ठीक नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया भैया अपने पास थर्ड ऑप्शन। फोर्थ वाला देखो क्या बोल रहा है, फोर्थ ऑप्शन आपको ये बोल रहा है delta H four, delta H four two H two O is converting to H plus two O H minus. भैया देखो हीट ऑफ न्यूट्रलाइजेशन वास्तव में क्या होती है, वास्तव में एच प्लस और ओ एच माइनस के बीच में जब रिएक्शन होती है तभी तो जो है वो हम बोलते हैं एसिड बेस की नेचर पर डिपेंड नहीं करती।
कि यहां पर वास्तव में क्या हो रहा है, रिएक्शन हो रही है H plus O H minus के बीच में। तो इस रिएक्शन के लिए आपको डेल्टा एच दे रखा है कितना, माइनस का 57। तो अपोजिट रिएक्शन अगर कर दूं, H2O is converting into H plus O H minus, तो इस रिएक्शन के लिए डेल्टा एच आ जाएगा कितना, 57। और अगर दो मोल कर दूं, दो से मल्टीप्लाई कर दूं, तो इसको भी दो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी कि कितना आ जाएगा, 114 आ जाएगा। तो इसका मतलब ये वाला भी क्या है, सही है। तो एक तो पहला हो गया, एक दूसरा हो गया, एक चौथा हो गया, ठीक है ना। तो ये है भैया क्वेश्चन नंबर फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन जो है वो आपको दे रखा है from the following data at 25 degree centigrade, ठीक है। आपको कुछ डेटा आपको दिया है, हीट ऑफ रिएक्शन, इसकी हीट ऑफ रिएक्शन, इसकी हीट ऑफ रिएक्शन आपको दे रखी है, फिर इसकी हीट ऑफ रिएक्शन और ये भी हीट ऑफ रिएक्शन आपको गिवन है, है ना। फिर आपको बोल रहा है which of the following statement are correct, ठीक है। Heat of reaction for the reaction, देखो जी आपको क्या करना है कि ये एक रिएक्शन दे रखी है, यानी एक तो आपको H2O चाहिए, तो आपको जो है वो इन चारों रिएक्शन के साथ कुछ भी करो कि ये वाले रिएक्शन बन जाए। तो भैया H2O gas की जरूरत है, H2O gas आपको यहां पर मिलेगा। इस रिएक्शन को तो फ्लिप कर देता हूं सेकंड वाली को, तो सेकंड रिएक्शन को अगर मैं फ्लिप कर दूं तो हमारे पास आएगा H2O is converting into H2 gas और साथ में आ जाएगा हाफ O2 gas, ठीक। और ये H2O gas हमें यहां से मिल गया। फिर मेरे को चाहिए एक तो हाइड्रोजन एटम, एक ऑक्सीजन एटम, तो हाइड्रोजन एटम मुझे यहां से मिलेगा। तो भैया एक काम करता हूं मैं ये वाली, अच्छा इसका डेल्टा एच आ जाएगा कितना, ये प्लस का 242 हो जाएगा। और फिर इस रिएक्शन को चेक करते हैं तो hydrogen gas is converting into 2H gas, इसका डेल्टा एच मेरे पास आ जाएगा कितना, 436 आ जाएगा। और फिर ये वाली रिएक्शन में मुझे ऑक्सीजन एटम की जरूरत है, तो O2, O2 gas is converting into 2O gas, लेकिन मुझे तो यहां पर एक ही ऑक्सीजन की जरूरत है और एक ही ऑक्सीजन की जरूरत है तो इसको हाफ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। हाफ से मल्टीप्लाई करते ही यहां पर कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब हमारे पास इसका डेल्टा एच जो निकल के आएगा ये आएगा 495 डिवाइड बाय 2, ठीक। अब अगर मैं इन तीनों रिएक्शन को जोड़ दूं तो ये O2 से हाफ O2 cancel हुआ, H2 से H2 cancel हुआ, यानी कि जो रिएक्शन हमें चाहिए वो रिएक्शन बन रही है, 2H plus O बन रहा है। तो भैया अगर रिएक्शन को जोड़ते हैं तो डेल्टा H भी क्या होता है, जुड़ता है। तो डेल्टा H की वैल्यू हमारे पास आएगी 242 प्लस 436 प्लस आ जाएगा 495 डिवाइड बाय कितना, 2। ये लो जी, ये हमारे पास जो वो डेल्टा H की वैल्यू निकल के आएगी। इसको चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो भैया यहाँ पर इसको सॉल्व करेंगे तो ये एग्जैक्टली हमारे पास आ रहा है कितना, 925 बाय 925.5। तो इसका मतलब फर्स्ट वाला सही है। नेक्स्ट अपन देखते हैं इसमें अगला ऑप्शन पढ़ते हैं। तो अगला ऑप्शन है हीट ऑफ रिएक्शन फॉर। भैया अब सेम जो काम अभी अपन ने किया है वो अब आपको इस रिएक्शन के लिए करना है। आपको OH चाहिए, OH मुझे इस रिएक्शन से मिलेगा। इस रिएक्शन को मैं फ्लिप कर देता हूं, तो इसको मैं फ्लिप करूंगा तो OH is converting into half H2 और साथ में हाफ आया क्या, O2, तो इसका आ जाएगा माइनस का 42। रिएक्शन को फ्लिप करते हैं ना तो डेल्टा H का साइन क्या हो जाता है, बदल जाता है।
फिर इसके बाद में जो है मुझे इस तरफ H और O चाहिए, तो देखो इन दोनों रिएक्शन को जो है वो मैं क्या करूं, हाफ हाफ से डिवाइड करूंगा तब जाके ये बनेगी। तो भैया यहाँ पर आया half H two is converting into H, तो इसका डेल्टा H जो होगा वो आ जाएगा 436 डिवाइड बाय 2, और यहाँ पर half O two is converting into O, इसका आ जाएगा 495 डिवाइड बाय कितना, 2। अब इन तीनों को जोड़ दो आप, इन तीनों को जोड़ोगे तो भैया जो रिएक्शन आपको दे रखी है कि H plus O ये रिएक्शन बन रही है, तो डेल्टा H इनका क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा minus forty two plus four thirty six by two plus four ninety five by two, ये लो जी, ठीक। और इसको सॉल्व करेंगे तो जितना इसने दे रखा है ये वाला नहीं आएगा, तो इसलिए सेकंड वाला नहीं हो सकता। Next question, enthalpy of formation of H gas is minus two one eight. भैया देखो कि हमें क्या होता है, एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन में H gas की बात कर रहा नहीं, तो हाँ एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन में एक मोल बनाते हैं और थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट से बनाते हैं। तो ये थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट तो है, लेकिन ये दो मोल का फॉर्मेशन हो रहा है, एक मोल बनाना है तो इसका क्या करना पड़ेगा आपको, आधा करना पड़ेगा। और इसका आधा करूंगा, 436 का आधा करूंगा तो माइनस तो नहीं आएगा, तो ये माइनस में तो नहीं आएगा। फिर जो है वो आपको चौथा बोल रखा है enthalpy of formation of OH is 42। भैया OH देखो जी, OH का एक मोल बन रहा है और इसके एलिमेंट की थर्मोडायनेमिक रेफरेंस स्टेट से बन रहा है, तो ये ठीक है 42 आएगा, ये वाला सही है। तो एक तो पहला हो गया, एक कौन सा हो जाएगा, चौथा हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट आपके अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है भैया अपने पास क्वेश्चन नंबर 7, देखिएगा। ये आपको बोला है in the following compressibility factor Z versus pressure graph at 300 kelvin the compressibility of CH4 at pressure less than 200 bar. भैया देखो प्रेशर की वैल्यू अगर 200 बार से कम है तो Z कैसा आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है, और Z अगर नेगेटिव आ रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब अट्रैक्शन फोर्स क्या है, ज्यादा है, है ना, तभी तो वॉल्यूम कम आएगा। इसका मतलब अट्रैक्शन फोर्स ज्यादा है तो V real is less than V ideal, ऐसा होगा, ठीक है। तो अब हमारे पास बोल रहा है the molar volume of CH4 is less than its molar volume in ideal state. ये सही बात है भैया कि Z इक्वल टू हम बोलते हैं ना कि Z इक्वल टू होता है V real upon V ideal, तो रियल वॉल्यूम कम होगा, आइडियल वॉल्यूम ज्यादा होगा, तभी तो Z की वैल्यू एक से कम आएगी और डेविएशन कैसा आएगा, नेगेटिव डेविएशन आएगा। फिर आपको बोल रहा है the molar volume of CH4 is same as ना, अगर ऐसा होता, ठीक है, देखो इस पॉइंट पर दोनों चीजें सेम आएगी तो Z की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1 हो जाएगी। फिर आपको बोल रहा है intermolecular interaction between CH4 molecule increases, बिल्कुल भैया इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन क्या होगा, इंक्रीज होगा इससे कम पर, तभी तो जो है वो क्या आएंगे, मॉलिक्यूल्स पास पास आएंगे, और मॉलिक्यूल्स पास पास आएंगे तो डेविएशन कैसा होगा, नेगेटिव होगा, तो ये हो जाएगा। फिर आपको बोला the molar volume of CH4 is more than its molar volume in ideal, ना ये तो पॉजिटिव डेविएशन हो गया। तो पॉजिटिव डेविएशन तो देखो आप देखोगे कि 600 एटीएम के बाद में, 600 बार के बाद में पॉजिटिव डेविएशन हो रहा है, ठीक है ना। तो इसमें एक तो थर्ड आ जाएगा, एक कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट आ जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन जो है वो आपको बोल रहा है, देखिएगा कि for a gas which of the following statement are correct, कौन सा सही है। पहला आपको बोल रहा है inversion temperature is double of boil temperature. भैया देखो बॉयल टेम्परेचर ये हमारे पास होता है ए अपॉन आर बी, ठीक है। फिर इन्वर्जन टेम्परेचर हमारे पास होता है two A upon R B. फिर क्रिटिकल टेम्परेचर हमारे पास होता है eight A upon twenty seven R B. ये लो जी, ये आ गया। अब यहां पर अगर आप इनका देखोगे तो इन्वर्जन टेम्परेचर सबसे ज्यादा होता है, फिर बॉयल टेम्परेचर होता है, फिर क्रिटिकल टेम्परेचर सबसे कम होता है। तो पहला आपको बोल रहा है inversion temperature is double of boil temperature, तो ये सही है, ठीक। फिर दूसरा आपको बोल रहा है कि boil temperature is double of inversion temperature, भैया बॉयल टेम्परेचर थोड़ी ना डबल है, वो तो आधा है, ठीक है, तो दूसरा गलत हो गया। Critical temperature is less than inversion and boil temperature, बिल्कुल भैया क्रिटिकल टेम्परेचर दोनों से क्या आ रहा है, कम आ रहा है, ये ठीक है। Inversion temperature is more than boil temperature and critical temperature, भैया इन्वर्जन टेम्परेचर दोनों से ज्यादा है, तो ये वाला भी ठीक हो गया, ठीक है ना। तो ये है अपने पास क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन नंबर एट के बाद में जो है अपने पास क्वेश्चन नंबर नाइन, देखिएगा क्या बोल रहा है कि ten litre of ideal gas at atmospheric pressure is compressed isothermally, ठीक है, to volume of one litre and then allowed to expand adiabatically to ten litre. देखो कि हमारे पास कंडीशन ऐसी है कि सबसे पहले आप इसको ऐसे मान सकते हो, अगर मैं इसको ग्राफ से इंडिकेट करूं, ये P और V का है, ठीक है, कि इनिशियली दस लीटर हमारे पास आइडियल गैस है, मान लो दस लीटर कुछ यहां पर है, ठीक, और दस लीटर को जो है आपने क्या किया, कंप्रेस किया आइसोथर्मली टू एक लीटर। मान लो एक लीटर जो है वो यहां है, दस लीटर यहां है, और जब कंप्रेस करोगे आइसोथर्मल का ग्राफ पी और वी का कैसा आएगा, ऐसा ही आएगा, ठीक है। ये कंप्रेशन का ग्राफ आ गया एक लीटर तक, या दस लीटर से एक लीटर तक आपने पहले इसको कंप्रेस कर दिया, ठीक। फिर आपको ये बोल रहा है कि and then allowed to expand adiabatically, अब एडियाबैटिकली इसको वापस से एक्सपेंड किया दस लीटर तक। देखो ये ऊपर वाला ग्राफ तो आइसोथर्मल का, नीचे वाला ग्राफ किसका आएगा, एडियाबैटिक का आएगा, ठीक है। अब आपको ये बोल रहा है choose the correct option related to this. पहला net work is done on gas. भैया देखो क्या हमें पता है कि वर्क डन ऑन गैस यानी कि कंप्रेशन होता है, और नेट वर्क मतलब डन बाय गैस जो है वो क्या हो गया, एक्सपेंशन हो गया, ठीक है। तो आप देखो इन दोनों में से एरिया ज्यादा किसका आएगा, एरिया ज्यादा ऊपर वाले का आएगा, आइसोथर्मल वाले का आएगा, और आइसोथर्मल वाले का एरिया ज्यादा तो यानी आइसोथर्मल में वर्क डन ज्यादा होगा। देखो एक तो कंप्रेशन हो रहा है, एक एक्सपेंशन हो रहा है, तो यहां पर एक्सपेंशन, यहां पर जो वॉल्यूम कम हो रहा है तो यहां पर तो कंप्रेशन हो रहा है, यहां एक्सपेंशन हो रहा है। तो आप देखो कंप्रेशन का वर्क ज्यादा आ रहा है, तो इसका मतलब कंप्रेशन वर्क ओवरऑल ज्यादा है, तो net work is done on gas, तो ये वाला ठीक है कि गैस पर जो है वो टोटल कार्य किया जा रहा है। फिर net work is done by gas, ना बाई गैस नहीं होगा, ओवरऑल जो है वो वर्क डन जो है वो कैसा आएगा, पॉजिटिव आएगा। ऊपर वाला ज्यादा है ना, आइसोथर्मल का एरिया क्या आ रहा है, ज्यादा आ रहा है, तो नेट जब आप माइनस करोगे तो आइसोथर्मल वाला डोमिनेट करेगा, ठीक है।
फिर final pressure in equal, final pressure is equal to initial pressure. भैया देखो इनिशियल प्रेशर जो है वो अपने पास ये था, ठीक, और ये फाइनल प्रेशर है, ठीक है। तो मुझे ये बताओ, देखो ये तो P इनिशियल और ये क्या आया P फाइनल, तो क्या रिलेशन आ रहा है, P final is greater than P final is less than P initial, ये प्रेशर आ रहा है, ठीक है, ये रिलेशन आ रहा है। तो final pressure is less than initial pressure, तो फोर्थ हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है भैया अपने पास क्वेश्चन नंबर 10। आपको ये बोल रहा है कि figure shows P versus T diagram for cyclic process ABCD undergone by ideal gas, which of the following graph is correct. वक्र आदर्श गैस के लिए एबीसीडी पी बनाम टी को दर्शाता है, कौन सा वक्र सही है? भैया देखिएगा, सबसे पहले जो है वो आप देखो ए से बी, तो ए से बी प्रोसेस कैसा है, पी और टी के बीच में प्रोपोर्शनल ग्राफ, यानी कि ए से बी वाला जो है वो आइसोकोरिक है, और आइसोकोरिक के साथ ही ये आइसोकोरिक हीटिंग है, टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है। इनमें चेक करते हैं ए से बी वाला आइसोकोरिक, भैया ये देखो ए से बी आइसोकोरिक है, अब कूलिंग है कि हीटिंग है ये चेक कर लेते हैं। तो पीवी इक्वल टू होता है भैया एन आर टी, ठीक है। तो अगर वॉल्यूम कांस्टेंट है तो पी बढ़ेगा तो टी बढ़ेगा, तो ये तो ठीक है, आइसोकोरिक हीटिंग है। फिर ए से बी ये भी आइसोकोरिक हीटिंग को इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। ए से बी, ए से बी ये भी भैया आइसोकोरिक हीटिंग को इंडिकेट कर रहा है। फिर ए से बी भैया यहां पर तो जो है वो साइकिल ही अपोजिट हो गया, तो ए से बी अगर आप देखोगे मतलब ये तो हो गया बी टू ए हो गया ना, तो साइकिल ही अपोजिट हो गया। ये तो पहले ए से सी में जा रहा है, तो ये वाला तो चौथा तो होगा ही नहीं, ठीक। फिर अपन चेक करते हैं आगे, दूसरा वाला बी से सी देखो आइसोबेरिक है और टेम्परेचर कम हो रहा है, अगर प्रेशर कांस्टेंट है टेम्परेचर कम हो रहा है तो वॉल्यूम भी कम होगा, यानी बी से सी है आइसोबेरिक, वॉल्यूम कम हो रहा है तो कंप्रेशन, तो बी से सी आइसोबेरिक है, ठीक है, वॉल्यूम कम हो रहा है कंप्रेशन है, ये ठीक लग रहा है अभी तक तो। यहां पर देखते हैं बी से सी आइसोबेरिक का वॉल्यूम कम हो रहा है कंप्रेशन है, ये भी ठीक है। बी से सी भैया बी से सी आइसोबेरिक है, वॉल्यूम कम हो रहा है, ये भी कंप्रेशन है, ये दोनों तो स्टेप सेम आ गए, मतलब ठीक है। फिर जो है वो तीसरा चेक करते हैं, हम ए से बी चले गए, बी से सी चले गए, सी से ए आते हैं, तो ये आइसोथर्मल है और सी से ए आइसोथर्मल है, साथ में प्रेशर डिक्रीज हो रहा है तो वॉल्यूम बढ़ेगा, तो एक्सपेंशन, आइसोथर्मल एक्सपेंशन चेक करना है। भैया आइसोथर्मल का ग्राफ ऐसा नहीं आएगा, वो तो कैसा आता है, ऐसा आता है, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला आता है। तो ये आइसोथर्मल है, साथ में वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है तो एक्सपेंशन भी है, यानी ये वाला ग्राफ सही है। फिर यहां पर चेक करते हैं क्या हमें चेक करना है, सी से ए, तो सी से ए, तो भैया ये देखो आइसोथर्मल और वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है तो ये एक्सपेंशन है, तो इसका मतलब एक तो दूसरा हो गया, एक कौन सा हो गया, तीसरा हो गया। तो उम्मीद करते हैं क्वेश्चन कंसेप्ट आपके दोनों अच्छे से समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट सेक्शन अपने पास वही न्यूमेरिकल टाइप है, ठीक है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। तो आपको बोल रहा है if root mean square speed of C H four at forty eight kelvin is same as the most probable speed of H two then T is. भैया देखो आपको ये बोल रहा है कि V R M S of CH4, ठीक, at 48 kelvin is equal to VMP of hydrogen at T kelvin. तो T की वैल्यू क्या होगी? तो भैया VRMS हम कैसे निकालते हैं? ये निकालते हैं under the root three R T by M की वैल्यू कितनी आ गई 16 is equal to under the root, ये अपने पास VMP आता है two R T by M, ठीक। तो ये कैंसिल हो गया है ना, रूट जो है वो स्क्वायर करेंगे तो कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ गया थ्री आर से आर कैंसिल हो गया, और ये जो है वो कितना आएगा, ये थ्री टाइम्स जाएगा, इज इक्वल टू यहाँ पर आ जाएगा टी इज इक्वल टू कितना नाइन, तो टी इज इक्वल टू पहले में ऑप्शन आ रहा है कितना नाइन, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं आपने सही किया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू देखना, at 300 kelvin and P atmosphere pressure, ठीक है, compressibility factor of a non ideal gas is point eight zero, ठीक है, the molar volume is 3.2, considering R is equal to this, determine value of P। भैया देखो Z इक्वल टू हम बोलते हैं क्या होता है, PV by RT होता है, प्रेशर आपको निकालना है तो P इक्वल टू हो जाएगा क्या, Z R T by V। तो Z की वैल्यू दे दी कितनी पॉइंट एट, R की वैल्यू आपको कितनी लेनी है पॉइंट जीरो एट लेनी है। टेम्परेचर जो है वो आपको कितना दे दिया गैस का, टेम्परेचर दे ही रखा है 300, ठीक है जी, और फिर नीचे जो है वो वॉल्यूम आपको कितना दे दिया 3.2 लीटर। तो भैया ये अपने पास निकल के आएगा और इसको सॉल्व करोगे तो ये अपने पास आ जाएगा कितना 6, ठीक है। तो ये है भैया अपने पास question number second. Next question की तरफ चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको बोल रहा है कि a gas X N has the value of gamma equal to 1.4। भैया ये 1.4 किसके लिए होती है, ये होती है डाई एटॉमिक के लिए, और डाई एटॉमिक गैस के लिए जो है वो गामा की वैल्यू 1.4 होती है, तो इसका मतलब ये डाई एटॉमिक है, एक्स की वैल्यू कितनी आएगी 2 आएगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। तो अगला जो है वो अपने को बोल रहा है भैया क्वेश्चन नंबर 4 देखिएगा, the enthalpy change involve in the oxidation of glucose is minus two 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 eight eight zero kilo joule per mole, ठीक है। कहना मतलब ग्लूकोज को जब कंबशन होता है या ग्लूकोज का जब डाइजेशन होता है तो इतनी एनर्जी पर मोल से रिलीज होती है। 25% of this energy is available for muscular work, ठीक है। If 120 kilo joule of muscular work is needed to walk 1 kilometre, एक किलोमीटर चलने के लिए 120 किलो जूल की जरूरत पड़ती है। What is the maximum distance that a person will be able to walk after eating 120 gram glucose? देखिएगा कि सबसे पहले तो हम ये चेक कर लेते हैं कि 120 ग्राम ग्लूकोज से कितनी एनर्जी रिलीज होगी। तो मोल कितने आ गए ग्लूकोज के, मोल अपने पास आ गए given mass upon molar mass, ठीक है। तो ये हमारे पास ग्लूकोज के मोल निकल के आ गए कितने, ये आ जाएंगे सिक्स बाई नाइन, यानी कि एक तरीके से टू बाई थ्री, ठीक है। तो ये मोल निकल के आ गए कितने, टू बाई थ्री, ठीक। अब देखो कि एक मोल से कितनी रिलीज होती है, इतनी, तो टोटल रिलीज्ड एनर्जी रिलीज्ड एनर्जी। तो टोटल रिलीज एनर्जी अपने पास हो जाएगी कितनी, माइनस टू एट एट, या फिर अगर रिलीज एनर्जी की ही बात कर रहा है तो ये माइनस लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि रिलीज वर्ड में माइनस आ चुका है, इतनी रिलीज एनर्जी हुई। और मस्कुलर वर्क के लिए कितनी एनर्जी चाहिए, तो इसका 25% निकाल लेता हूं। तो भैया इसका मैं निकाल लेता हूं 25%, ये लो जी, इस एनर्जी का मैंने 25% निकाल लिया, ठीक है। अब भैया एक किलोमीटर के लिए जो 120 जूल की आवश्यकता होती है, तो टोटल किलोमीटर के लिए क्या करना पड़ेगा, डिवाइड कर दो। तो हमारे पास जो है इसको सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। इसको सॉल्व करूंगा तो ये हमारे पास निकल के आएगा, ये 50 आ गया, ऊपर 5 आ गया, तो ये 288 इंटू फाइव डिवाइड बाय कितना, 3, ठीक है। अब देखो डिवाइड कर दो इसको कितने से, 120 से, तो 288 इंटू फाइव डिवाइड बाय 3 और डिवाइड बाय 120, ये लो इतने किलोमीटर जो है वो एक मतलब 120 ग्राम ग्लूकोज खाकर इतने किलोमीटर वो चल पाएगा। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास आ रहा है कितना, 4, ठीक है। तो ये है भैया क्वेश्चन नंबर 4। फिर अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 5 क्या बोल रहा है कि the enthalpy of solution of anhydrous CuSO4 and hydrated CuSO4, ठीक है, आर माइनस सेवेंटी। कहने का मतलब ये है कि CuSO4 dot H two, H two होना चाहिए एक्सेस में। तो अब ऐसा क्वेश्चन हमने अभी मेंस वाले में भी किया था, ठीक है। ये बना एक्वस, तो इसके लिए आपको दे रखा है कितना, डेल्टा एच माइनस का 70, और फिर आपको दे रखा है CuSO4 dot five H two O plus H two O, again ये क्या आ गया, एक्सेस में आ गया, तो यहां पर वही बनेगा CuSO4 aqueous, और इसके लिए आपको डेल्टा एच दे रखा है कितना, 10, ठीक। फिर आगे आपको बोल रहा है कि determine the magnitude of enthalpy of hydration 4.1 mole of, ठीक है, एनहाइड्रस CuSO4। आपको ये एक रिएक्शन दे रखी है, अब इसके हाइड्रेशन की रिएक्शन जो है वो हमें लिखनी है, ठीक। और इसका 0.1 मोल, इसके केवल 0.1 मोल के लिए जो है आपको ये निकालनी है, हीट निकालनी है। हम यहाँ पर जो एक एक मोल के लिए हमने ये काम कर रखा है। तो अब यहां पर देखिएगा हमें क्या करना है, इन दोनों से ये वाली इक्वेशन बनानी है, ठीक है। तो मैं काम करता हूं, इस नीचे वाले को फ्लिप करके जोड़ देता हूं। तो नीचे वाले को जब फ्लिप करूंगा तो हमारे पास जो है वो इक्वेशन ये बन जाएगी कि CuSO4, ठीक है, हमारे पास इक्वेशन जो है वो ये बन जाएगी भैया, इसको फ्लिप करूंगा तो CuSO4 aqueous is converting into CuSO4 dot five H two O, ठीक है, और जो है वो प्लस एच टू ओ एक्सेस।
ठीक, तो इसके लिए जो है वो डेल्टा एच आ जाएगा कितना, माइनस का 10। ठीक, अब देखो इन दोनों को मैं ऐड कर दूं तो ऐड करूंगा तो ये कैंसिल हुआ, तो हमारे पास इक्वेशन आएगी C U S O four, ठीक है, is converting into H two excess, H two excess से कैंसिल हुआ। अब जो है वो यहां पर जो है वो अपने पास आ रहा है C U S O four dot five H two. अब एक्सेस भी कितना है, आप कहोगे सर एक्सेस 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 कुछ डिफाइन नहीं है, तो जब फाइव एच टू बन रहा है तो जरूर इधर भी फाइव एच टू हुआ होगा। हाँ एक्सेस एक्सेस कैंसिल हो गया, लेकिन पांच एच टू बचेगा तभी तो ये बनेगा, तो एक्चुअल में इधर पांच एच टू बाकी है। तो यहां पर जो टोटल हीट रिलीज कितनी हो गई, टोटल हीट आ गई अपने पास कितनी, 80 किलो जूल हीट जो है वो यहाँ पर टोटल आ गई। और 80 किलो जूल जो है वो कितने मोल के लिए, एक मोल के लिए, तो पॉइंट एक मोल के लिए कितनी आ जाएगी, पॉइंट एक मोल के लिए आ जाएगी कितनी, 8 किलो जूल हीट आ जाएगी। और आपको केवल क्या पूछा है, मैग्नीट्यूड पूछा है, तो माइनस आठ की जगह हम क्या भरेंगे, 8 भरेंगे, ठीक है ना। तो ये है क्वेश्चन नंबर अपने पास 5। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 6 लास्ट क्वेश्चन है। तो भैया 1 mole SO2 occupies a volume of 350 ml at 300 Kelvin at 50 atm pressure, ठीक है। तो भैया देखो एक मोल अपने पास क्या है, SO2 है, और ये बोल रहा ऑक्यूपाइज वॉल्यूम ऑफ 350 ml, तो इसका V एक तरीके से रियल आपको दिया है। ऐसा ही क्वेश्चन जो है पिछले पेपर में भी शायद आ चुका है। टेम्परेचर आपको दिया है कितना, 300 केल्विन, प्रेशर आपको दिया है कितना, 50 एटीएम। सेम क्वेश्चन जो है पिछले वाले में आ चुका है, बस उसमें जो है वो आपको थोड़ा सा इसको अलग कर दिया है, डेटा चेंज कर दिया है, ठीक है। बाकी जो है सेम क्वेश्चन आ चुका है। अब आपको ये बोल रहा है कि कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर, तो Z इक्वल टू क्या होता है हमारे पास, V real upon V ideal. तो मैं V ideal निकाल लेता हूँ। V ideal निकालने के लिए क्या करूंगा, PV by मतलब N R T by N R की वैल्यू जो है वो हम ले लेते हैं कितनी, वन बाई ट्वेल्व। टेम्परेचर कितना दे रखा है 300 बाई पी कितना दे रखा है आपको 50 दे रखा है, तो ये आ जाएगा कितना 500 एम एल। तो Z की वैल्यू आ जाएगी कितनी 500, ठीक है, नीचे तो आ जाएगी कितनी 500 और ऊपर आ जाएगी कितनी 350, तो ये आएगा कितना 0.7। आपको बोल रहा है कि भैया आपका उत्तर जो है वो 10 से गुणा करके दे, तो 10 से गुणा करके दोगे तो कितना भरना है, 7 भरना है, ठीक है। तो ये है भैया अपना पेपर। उम्मीद करते हैं पेपर आपने अच्छा किया होगा। पूरा पेपर चाहे मेंस वाला हो चाहे एडवांस वाला हो, पूरा पेपर एनसीईआरटी Best था। वो बात अलग है कि तुमसे हुआ नहीं तो तुम लिख सकते हो कि पेपर आउट ऑफ एनसीईआरटी था, बाकी तुम सब समझदार हो। इसके अलावा और किसी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तो बिल्कुल आप कमेंट करें, और बाकी जो है वो CLC के चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.